हेलो बच्चो स्वागत है आपका डाउटनेट लर्न फन क्लास 12 के चैनल पे हम है विवेक आपके मैट्स के भाईया और आज हम आपको वन अफ दो एमपार्टन चैप्टर क्लास 12 का पढ़ाने वाले हैं जिसका नाम है investigation में आज基本 हम क्या करवाएंगे STARTיング से स्टर्ट करवाएंगे और कोशिश करेंगे कि जतनी जल्द यह चैप्टर आप लोगों का sacred हो जाए उतनी ज़ल्दी कोशिश करेंगे करने की बट याद रखना जो भी questions हम करवा रहे हैं वो most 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 important questions है ठीक है तो चलो आओ शुरू करते हैं आपकी integration तो बच्चों देखो integration start करवाने से पहले introduction देने से पहले सब कुछ बताने से पहले एक बार फटा फट आप लोगों को बता देते हैं कि जो हम integration आपको करवाएंगे आज ही इसका मतलब बिलकुल यह नहीं है कि चार लेक्चर में आपको यह पूरा चैप्टर मिलेगा ठीक है वह आपको पता लग जाएगा कि पहला topic जो हमने लिया है वह क्या लिया है वह enforce process of differentiation integration क्या है प्रॉसेस हैो यह टॉप बड़ा डीटेल से आपको समझाय जाएगा फिर उसके बद जोमेट्रिकल डाफिनेट अप इंडफिनेट टीग्रल फॉन इसके सांथ में cbc board syllabus में तीन ही method है जो कि क्या है substitution partial fraction and by parts by parts substitution अगर देखो तो नाम से ही बता रहा है कि हम किसी चीज को substitute करते हैं और partial fraction में by fraction को हम different different parts में टोड़ते हैं और by parts में function को ही break कर देते हैं by parts में जिसमें usually बहुत famous है i le true product rule of integration और उसके बाद one of the important and बहुत ज्यादा पूछे जाने वाला टापिक जेए में भी और सीबसी बोर्ड में भी definite integrals definite integrals तीन पार्ट में fundamental theorem उसके बाद evolution of definite integrals by substitution method and फिर से जो topic important important topic का फिर भी important topic जो क्या है properties के business पे questions some properties of definite integrals यह आपका syllabus है जो आपका syllabus किसका है integration का clear है सभी बच्चों को ठीक है चलो आओ start करते हैं आज integration तो सबसे पहले start करते हैं integration कहां से आया है integration बच्चों देखो यह आया है calculus से अब यह calculus क्या होता है देखो calculus basically दो parts में टूपता है calculus क्या होता है mathematical mathematical branch है maths की एक branch है जो की basically दो forms में टूपता है एक बनता है वो differential calculus जिसमें आपकी basically differentiation आती है differentiation and all part differentiation application of derivative and differentiation से related सारा का सारा topic ठीक है फिर उसके बाद आता है integral calculus जो की basically होता क्या है यह होता है integration से related आपके study integration से अगर हम बात करें बसिकली integration का मतलब क्या होता है integration आया कहां से बना कहां से बड़ते क्यूं है ठीक है तो तो सबसे पहले अगर हम integration की बात करें जो कि हम बताते भी आ रहे हैं कि integration क्या होता है integration होता है inverse process of differentiation inverse process भी बोल सकते हैं anti-derivative भी बोल सकते हैं anti-derivative क्या होता है देखो आपने 5th chapter में अपने पढ़ा होगा क्या पढ़ा है कि यह पढ़ा है कि जब हम differentiation करते हैं न किस चीज़ का साइन एक्स का डिफ्रेंशेशन करते हैं तो साइन एक्स का जो डिफ्रेंशेशन होता है वो होता है कॉस एक्स यह आपने डिफ्रेंशेशन में पड़ा है अच्छा यह भी पड़ा होगा कि जब हम डिफ्रेंशेशन करते हैं किस चीज़ का जब हम डिफ्रेंशेशन करते हैं X की पावर 10 का तो उसका डिफ्रेंशेशन क्या आता है वो आता है 10 इंटू X की पावर 9 यह डिफ्रेंशेशन है डिफ्रेंशेशन विलाल बता रहे हैं बट इंटीग्रेशन क्या होता है anti-anti differentiation मतलब आगर हम इसका integration करें तो वो क्या बन जाता है यह function बन जाएगा मतलब हम integration of cos x करें तो वो क्या बन जाता है sign x बन जाता है integration of 10 into x to the power 9 का हम integration करें तो वो क्या बन जाएगा आपका वो बन जाएगा x की power 10 correct बात समझाई ठीक है तो यह था आपका छोटा सा basic अच्छा यह चीज़े मिट गई है फटा फटा इसको clear करते हैं x की power 10 है ठीक है याद रखना इस चीज़ को चालो आगे बढ़ते हैं अच्छा अब यह तो था integration का basic basic funda अब integration basically दो पार्ट में टूपता है calculus दो पार्ट में टूपता था integration और आप यह definite and indefinite का मतलब क्या होता है आप लोगों ने definite का मतलब तो पता ही होगा आप लोगों को definite मतलब जिसको हम properly properly क्या रख सकते हैं proper boundary condition में रख सकते हैं अब यह boundary condition क्या हो सकती है मतलब एक proper कमरे में रख सकते हैं और indefinite जो बिलकुल खुला गुमता है बिलकुल खुला बिलकुल ना शरम ना लाज वाला हिसाब किताब होता है ठीक है तो indefinite integrals में होता क्या है represent कैसे किया जाता है इसको represent किया जाता है like this integration of कुछ भी function ले सकते हो fx ठीक है integration किसके respect में हो र कैसे लिखा जाता है जहां पर कोई boundary conditions नहीं होती है अब यह boundary conditions क्या होती है अब अगर इस indefinite integrals में हमने क्या कर दी boundary conditions मतलब मतलब limits put कर दी A से लेके B तो ये बन जाता है आपका क्या ये बन जाता है definite का case ये किसका बन जाता है ये बन जाता है definite का case मतलब इसको पता है कि कहां से कहां तक होना है definite integrals में क्या होता है इसको पता है मिरे को कहां से कहां होना है lower limit से upper limit इसमें कोई limit है ही नहीं इसमें normal इसमें क्या होता है general terms आएंगे general general चीज़े आएंगे general formulas लगेंगे इसमें क्या लगेगा इसमें specific चीज़े आएंगी specifically defined किया जाएगा इसको indefinite definite integrals को indefinite तो चिल वाला मामला होता है indefinite का चिल वाला मामला नहीं होता है यह serious होता यह बहुत जादा यह बहुत जादा सीरियस होता है ठीक है चालो तो यह था आपका integration के distinguished integration दो parts में होता है basically यह जो part है ना इसमें से आपका most probably 55 marks के sorry 4 marks का a question definite बनता है chances होते है'm maximum chances होते हैं 4 marks a question बनता है और इसी के अंदर ही definite integrals के अंदर ही आप study करते हो application of integration को application of integration इसी के बाद integration के बाद next chapter किसका है next chapter है आपका application of integration और वो chapter जो है वह in definite integral का ही part वह इसी का ही part है आलब सारी 0 से लेके 2A फिर उसके बाद ये तो famous questions ही है आप लोगों ने अब तक तो पड़ी लिया होगा famous question minus A से लेके integration करते हैं तो अगर even function होता है तो क्या होता है odd function होता है तो क्या होता है बड़ा famous question एक marks में काफी chances होते हैं आने के चीक है चलो आगे बढ़ते हैं चलो भई आगे बढ़ो आच्छा ठीक है तो जैसा कि हम बता रहे थे integration क्या है inverse function है differentiation का तो अगर इसको बताया जाए तो इसको normally इस form में बोल सकते हैं कि जैसे हमने बोला differentiation डी बाइडी एक साफ हम function करते हैं तो वो किसके बराबर आता है वह आता है अफ does एक सके बरक्रदाभ यह चीजए हम बता चुके है एक बार फिर से बतार देते हैं चीक यह दो यहां दो यह और बन जाएगा अगर इसका integration off f dash X करते हैं किसके रिस्फेक में dx के respect में तो यह क्या होता है यह बन जाता है आपका fx ठीक है और यहां पे क्या निकल के आएगा यहां पे सी चीज निकल के यह सी क्या है यह होता है यह होता है यह होता है यह होता है constant term है inverse process है एक दूसरे के opposite है समझा बट यह सी क्यों आया इसका reason क्या है देखो इसका reason यह होता है सी समझाने का reason बता रहे हम सी आया कैसे देखो सी इसलिए होता है देखो जैसे कि आप लोगों को पता है कि जब हम sign x plus यहां कोई constant term ले लिते हैं जैसे हमने ले 60 16 वो लगे 16 इसका हमने क्या किया है इसका हमने किया है differentiation पडिफरेंशेशन डिवाय डिये डियेक्स होता है notation होती है अब अगर इसका हम डिफरेंशेशन गरते हैं तो यह क्या निकल करेंगा यह निकल करेंगा कॉस एक्स और आप लोगों को पता है कि constant term का differentiation हो जाता है 0 constant term का differentiation क्या हो जाता है constant term का differentiation हो जाता है 0 तो ये 16 खतम ये 16 क्या हो गया खतम हो गया बट अगर हम इसका integration करें अगर हम सरफ cos x का integration करें तो वो क्या निकल के आता है वो सरफ और सरफ निकल के आएगा ps1-x गवो क्या निकलके आएगा साइन एक्स बट अभी-अभी हमने एक स्टेट्म next ॉस तो यह चैस्टीन गया कहां यह 16 गया कहां गूने भूमने नहीं गूमने नहीं गया इसी को प्रिवेंट करने के इसी चीज को prevent करने के लिए हम यहाँ पे लगाते हैं constant C क्यूंकि हमें नहीं पता की constant बई जब इसको differentiation करेंगे तो हमें यह नहीं पता की constant क्या था क्या value थे 10 थी 100 थी 20 थी तो हम एक sign लेते हैं C एक sign लेते हैं जिसे हम क्या बोलते हैं C क्या होता है इसे बोलते हैं 只 Nome clearing constant इसे k्या बोलते है integration constant बोला जाता है ये होता है इस वजए से हम यहाँ पर C लगाते हैं ताकि जो constant term जब differentiate करी थी इसकी differentiation करी थी, तो ये कुछ ऐसा बनिया था, अब ये 0 है, अब इसको वापस लेके आएंगे, 0 तो 0 हो जाएगा, अब इसका integration करेंगे, 0 का integration क्या होगा, अब जीरो को किसी से multiply करो, 0 हो या जाएगा, चीक है, तो इस constant को वापस लेके आने के लिए, इस constant को इस तरीके से C लि अब थोड़ा और important चीज़े आ गई आपकी, अब देखो, अब क्या है, अब थोड़ा सा और important चीज़े है, है क्या, कि भई, terminologies and notation क्या-क्या होती है, integration में, तो यहाँ पूरा detail में वैसे आपको समझा रखा है, बट फिर भी हमारा करतब बनता है बताने का, देखो, integration का sign होत होता है, कैसे होता है, ऐसे इस form में होता है, ठीक है, यह आपकी lower limit है, यह आपकी upper limit है, यह है function, अच्छा, अब सुनना ध्यान से बड़ा, यह जो function है, इसको बोला जाता है, integrant, इसको क्या बोला जाता है, integrant, जिस function, जो function आपका integration में जाएगा, उस function को क्या बोला जाएगा integrant बोला जाएगा जिसके respect में हो रहा है ये x के respect में हो रहा है x क्या है आपका x है variable of integration ये क्या है variable of integration and a और भी आप लोगों को पता है कि limits होते हैं तो ये चीज़ आपको पता हो नहीं चीए कुछ छोटी छोटी terminologies है जैसे की integrant ठीक है उसके बाद limits आप लोगों को पता है क्या होती है इसको क्या बोला जाता है पूरे को कैसे बोला जाएगा बोला जाएगा integration of f function f function किसके respect में x के respect में dx का मतलब क्या बताता है dx बताता है कि किसके respect में हो रहा है किसके respect में आप integration कर रहे हो ठीक है यह था कुछ-कुछ आपका basic basic चीजे introduction of a trigonomet sorry introduction of integration integration का introduction अब चलो बात करते हैं standard formulas की अब कुछ formulas आप लोगोंने differentiation में पढ़े होंगे अब ऐसे ही कुछ formulas आपके integration में भी आते हैं जैसा कि हमने start किया कैसे start किया था हमने differentiation से start किया था और बताया था जब हम differentiation करते हैं sign की sign की differentiation करके आता क्या है कोस आता है तो ऐसे ही जब हम integration करते है कौस की कॉस की अगर integration करेंगे तो वो क्या निकल के आता है वो निकल के आता आपका sin x ठीक है और साइड बाइग साइड plus का c ऐसे ही side by side plus का c similarly integration of s sue kते हैं तो वो क्या होगा ड oss kya respect में डिए क्स लगाना मत भूलना ठीक है आपको डी एक्स क्या बताता है डी एक्स बताता है वही किसके रिस्पेक्ट में आप इंटीग्रेशन कर रही हो साइन एक्स का इंटीग्रेशन डी एक्स के रिस्पेक्ट में तो वो क्या होगा वो होता है माइनस का कॉस एक्स वो क्या होगा माइनस का कॉस एक्स यह चीज़ क्लियरए फंड है ठीक है इतना समझ आगया चालो और इंत्रीडरीशन का अगर फारमिल ले बतार तो आप लोगों को याद होगा की शीकर्ण स्क्केरर एक सिकंड स्क्वरेक्स का जब हम हो क्या करते हैं इंटीग्रेशन करते हैं या सारी बाते छोड़े के सिकेंट स्कूर एक्स किसका डिफ्रेंशेशन होता है टैन का तो टैन का टैन का differentiation secant square x होता है तो secant square x का integration क्या हो जाएगा वो हो जाएगा 10x similarly plus c भी लगेगा ऐसे ही आप इसको use कर सकते हो cosecant square x cosecant square x with respect to किसके साथ dx के साथ ये क्या बन जाएगा ये बन जाएगा cortex और दो भी formula है और दो भी formula है वो भी लिखेंगे अब बाट करते हैं ये तो आपके trigonometric formulas है ये क्या है trigonometric integration अब यहाँ पर हम थोड़ा सा बताना चाहेंगे ये चीज़े आपको बता देंगे बहुत detail से बताएंगे लेके भी आए है इससे next to next page में पूरे के पूरे formulas है वो आपको दिखा देंगे तो वो समझ जाओगे सारे कि सारे अब बात करते हैं trigonometry से थोड़ा सा हटके algebra के part पे तो standard formula x to the power n integration of x to the power n इसका integration क्या होता है इसका integration होगा x की power n प्लस 1 divided by n प्लस 1 प्लस में c जब हम differentiation करते थे याद है आपको जब हम differentiation करते थे x की power n का तो वो क्या करते थे power नीचे आ जाते थे multiply में बट यहाँ चलीगी denominator बट बट उसमें क्या करते थे power में minus करते थे n minus 1 होता थे यहाँ power में n minus n नहीं n plus 1 करेंगे और multiply में होती थी बट यहाँ चली जाएगी divide में but plus करके n plus 1 plus में c कुछ questions करवाएंगे जिससे आप बहुत अच्छे तरीके से समझेंगे की हुआ कैसे बना कैसे निकला कैसे ठीक है अच्छा ठीक है यह बन गया अच्छा नॉर्मल अगर सिरफ dx ही रहेगा तो उसका क्या हो जाएगा उसका होगा x plus c सिरफ सिरफ dx है सिरफ और सिरफ dx है तो उसका integration क्या होगा उसका integration होगा x plus c ठीक है आई चीजे समझ में बहुत सारी चीजे अभी बच रही है वो भी समझाना चाहेंगे देखो यहाँ पे basic चीजे तो आपको बता दी करते तो आता था वह आप लोगों को पता एक दिफ्रेंशेशन करते तो आता था को सिकेंट खूर एकस माइनयस का बट सिरफ Co Cindy kann स्क्वार एकस integration करेंगे तो क्या आएगा माइनस का motor आएगा माइनस का text ऐसे ही second का icha investigation करते तो क्या आएगा उसका integration करेंगे तो वो secant आएगा ऐसे ही cosecant का differentiation करते थे क्या आएगा ऐसी ही उसका integration करेंगे तो क्या आएगा ये सारी चीज़े हम बताएंगे detail से बट जो बताना थोड़ा सा important है वो ज़रा एक बार detail से बता देते हैं देखो अब बारी आती है AX प्लस B का पावर N की इसका integration DX के रिस्प्रक्टर है ठीक है अच्छा ये चीज़े जो है न ये शायद फॉर्मलेस के फॉर्म में नहीं होती है बट इससे बोला जाता है chain rule अब ये होता क्या है समझ लो वैसे ये substitution का part है बट फिर भी आप लोगों को पता होना चाहिए फॉर्मला होता क्या है ये होता है आपका ऐसा AX प्लस में B whole to the power N प्लस 1 divided by N प्लस 1 इंटू में A और प्लस में C किया क्या डिटेल से वो भी बता देते हैं देखो सबसे पहले उब्दिस ही बात है power N है तो power में N प्लस 1 ऐसे ही N प्लस 1 नीचे बट यहां क्या होता है जो base है AX प्लस B है उसका करेंगे differentiation और वो denominator में चला जाएगा like this यह आया आपका A ठीक है एक और चीज अब एक और चीज हो सकती है यहां से थोड़ा सा pen change करते हैं यहां से आप बोलोगे integration of sin AX integration DX के रस्पक्त इसका क्या होगा लगेगा यही वाला formula लगेगा बिल्कुल यही formula but होगा यह minus का cos angle बनेगा AX but जब denominator की बारी आई तो इस part का मतलब angle का differentiation करके denominator के नीचे आ जाएगा मतलब यह कुछ इस तरीके से हो जाएगा plus में सी चीक है plus में सी मत भूलना ठीक है दो और important चीजे क्या दो और important चीजे एक तो आपका यह पता होना चीक है भाई exponential का differentiation e to the power x का differentiation करते हैं तो वो क्या होता है e to the power x ही होता है ऐसे ही e to the power x का integration करेंगे तो वो क्या होगा e to the power x ही होगा but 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 यहाँ difference इस power में a है तो जब differentiation करते थे नॉर्मली अगर differentiation करते थे तो आप लोगों को पता था यह था दिफ्रेंटीसेशन डी तका गैस का differentiation करते थे क्या होता था e to the power x होता है कि यहाँ एक में हो जाता थे क्या हो जाता था डिवाइड ठीक है यह कुछ बेसिक बहुत जादा बेसिक बहुत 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 जादा बेसिक फॉर्मुले जो कि हमने करवाने की कोशिश करी अब एक दो चार और जो कि अभी भी बच रहे हैं वो क्या है जैसे कि आप लोग करते हैं वन बाइ एक्स इंटिग्रेशन भी लिख सकते हैं एक्स की पावर माइनस वन इंटिग्रेशन डी एक्स के रस्वक्त में अब कुछ बच्चे बोलते हैं हाँ सर बिल्कुल लिख सकते हैं अब इसमें आप लोग यह लगा सकते हो एंड प्लस इंटिग्रेशन का फॉर्मुला जो कि क्या होता है एलजबरिक प्लस वन करेंगे तो इक्या हो जाएगा जीरो और डिनॉमिनेटर में भी जीरो हो गया तो यह एपलिकेबल नहीं है अब थोड़ा सा दिमाग लगाओ थोड़ा सा पीछे जाओ फिफ्ट वाले चाप्टर में फिफ्ट वाले चाप्टर में आपने क्या पढ़ा है आपने यह नहीं पड़ा कि लॉग एक्स का जब हम डिफ्रेंशेशन करते हैं तो वो क्या आता है वो क्या आता है वन बाइक्स आता है तो अगर हम यहां पे integration of one by x कर रहे हैं तो integration one by x का क्या हो जाएगा वो लोग एक्स नहीं हो जाएगा वो लोग अगर अकेला है डी एक्स के साथ integration किसके साथ हो रहा है तो वो क्या बनता है वो बनता है लॉग एक्स प्लस सी क्लियर है इतना अब आगे तो शायद थोड़ा सा तब बैद ओके ओके फाइन अब बात करते हैं आपके सारे के सारे important formula एक ही स्क्रीन पर सारे के सारे important formula एक ही जाकी स्क्रीन पर सारे के सारे देख लो यह ज्यादा काफी आसान हो जाएगा उपके लिए x to the power and co integrate ụ करते हैं तो यह होता है कॉस्चेकिर हमने अब j हो क्या आता है सीटेक्स इंटू टैनेक्स सिकेंटेक्स इंटू एक्स का इंटीक्रेशन करेंगे तो क्या आ जाएगा सिकेंट आगसा आजएगा similar लिए चीक है आब कुछ बच्चों का यहां कहना होगा बिल्कुल हम मानते हैं बिल्कुल आप बोलोगे कि देखो सर भाईया ऐसा है कि हमें तो पता है स्लेबस बट आप भूल गए शायद स्लेबस आप बोलोगे कि ना स्लेबस में क्या कट चुका है स्लेबस में कट चुका है inverse function याद है आप बोलोगे कि ऐसा है ना तो inverse trigonometry में inverse function था मतलब detailing था नहीं थी उसके बाद जो आपका ट्रिगर ओ जो आपका differentiation है जो आपकी differentiation है differentiation में भी inverse function नहीं है तो ये क्यों है ये formulas क्यों है इनकी जरूत क्या है है ना ये जो inverse वाले जितने भी inverse वाले हैं इनकी जरूत क्या है हम बोलेंगे बहले ही inverse function कट गए है बहले ही inverse function कट गए है ये फिर भी आपके syllabus में है कैसे है syllabus में जब हम आपको specific angles जब हम आपको some specific formulas of integration करवाएंगे ना तो उसमें ये है भाई d by dx of one plus x square वो tan inverse x के बराबर है ये है बकाइदा तत्यों के साथ है और उसके बाद ये sine inverse वाला भी है ये भी है ये दोनों है अगर ये दोनों है तो इसका मतलब है कि cos inverse x तो होगा होगा और कोट inverse x भी होगा कॉस inverse x भी होगा कॉट inverse x होगा क्यूं होगा वह साइन का तो मानते हैं साइन लिए अग्यों का भी मानते है क्योंकि इसके specific formulas में given है आइडेंटिटिटी इज गिवन है ये वाला अगर यह चीज़े यह दोनों चीज़े अगर स्लेबस में हैं तो यह दोनों है और अगर यह दोनों है तो यह दोनों भी है कॉष भी होगा सकत सब्सक्राइब है तो यह चीज मत ऐसे कर देना कि नहीं है स्लेबस में करने जरूत नहीं है करना पड़ेगा ठीक है तो फिर स्पैसिफिक एंगल साएंगे तो फिर गोल जोल हो जाएगा अच्छा कसा जोल हो जाए एक है ऐसे ही यह आपको पता ही कि बएएच्छ decision क्या होता है है यह बीठीक है चीछ फिर का है यह दितिजया बाखी नहीं है यह हम मान के चल सकते हैं बट दो ही तो है क्या ही बड़ी बात है दो ही तो है क्या ही बड़ी बात है ठीक है अच्छा इसमें अब दो चीजे नहीं है जो की क्या क्या है जब आप इसको देखोगे पूरा चार्ट देखोगे तो साइड बाई साइड यह चीज भी the power n plus 1 divided by a into n plus 1 plus में c एक ये वाला फिर एक और था integration of sin of ax या कोई भी trigonometric function ये क्या बन जाता था ये बन जाता था minus का cause ax जो की angle है divided by a plus में c ठीक है और एक और है जो कि फिर exponential का है यहाँ जो exponential का formula मेंचन कर रहता है ना वो सिरफ e to the power x का है लेकिन इसको ऐसा नहीं बलकि ऐसा देना चाहिए था थोड़ा सा जल्दबाद जी में दिहान से उतर गया वट आप लोग लिख लो यह ऐसा होता है ठीक है यह है पूरे पूरे formula में side हो जाता हूँ आप इसको screenshot लेना है screenshot ले लो लिखना है लिख सकते हो थोड़ा सा time देंगे अच्छे से आप इसको लिख लो फिर इन नहीं formulas पे हम कुछ questions basic questions करवाने वाले हैं आप लोगों को ठीक है बेसिक questions करवाने वाले हैं हम हम ठीक है पूरा detailing के साथ अच्छे से बढ़िया करीके से बताएंगे ध्यान से नोट कर लो कर लो अराम से प्यार से कोई भी दिक्कत परिशानी तो बता दे न ठीक है नोट कर लिया होगा हम मान के चल रहे हैं सबने नोट कर लिया होगा अब questions करवाने से पहले दो important properties बता देते हैं यह दो अब तक हम बता चुके हैं वही पहली प्रापर्टी है आपकी क्या होते हैं मतलब कि हम ऐसे बोल सकते हैं integration ऐसेand i स्वाइन आ पजा है हम ने बोला इन वर्स फोंक्षन है तो यह ऐा जाएगा सिंपल साइन सी ही आ जाएगा या इस को हां चीह कहना चीह को कि पयर एक्स of fx d by dx of fx और integration यह बन जाता है सिरफ और सिरफ आपका function fx ठीक पहली property दूसरी property क्या है दूसरी property है कि अगर दो families है curve की चीक है two indefinite integrals with the same derivative same derivation हो रहा है तो वो क्या है same curve पे लाई करती है not that much important इतना जादा जरूरी नहीं है but simple statement है कि अगर दो क्या है दो same integral same मतलब properties लग रही है same आपकी integral identities हो रही है तो वो क्या होगी same family से belong करेगा ठीक है एक ही family से belong करेगा ठीक है अब बात करते हैं जो important है उसकी दो जो यह नीचे दिख रही है जो की white white में है जानबूच के भी डाली गई है कि यह है important आपके अब कोई भी दो function है एक है fx एक है gx दोनों को add किया गया है उनका integration कैसे कर सकते हैं दोनों को break कर दो मतलब मतलब की यह अब detail में समझाएंगे देखो मतलब की यह कि अगर आपका function कुछ ऐसे है integration बोल दिया है यहां बोला है sin x और इधर बोला है exponential इसका क्या करना है integration करना है तो इसको आप लोग क्या कर सकते हो इसको आप लोग कर सकते हो break मतलब इसको हम बोल सकते हैं ऐसे भी integration of sin x dx के respect में प्लस में integration of exponential function किसके respect में x के respect यह होती है आपकी third property जो की काफी काम आती है ठीक है अब fourth identity fourth property fourth property यह बोलती है अगर क्या है एक कोई constant term है क्या है constant term है और वो function के साथ multiply हो रहा है तो पहले तो constant term को बाहर निकालो क्या है constant this point in time में उसको क्या निकालो बाहर निकालो और फिर function का integration कर दो जैसे कि इसको भी बताते हैं जैसे कि यह हमने बोला कि आपको क्या करना है ईंटीडिशन करना है इंटीडिशन करना है बहुत सारे ले लिया x to the power n का integration करना है x to the power n का बट इसके साथ multiply में क्या है इसके साथ multiply में हमने ले लिया m इसके साथ multiply में क्या ले लिया m अब m into x to the power n का integration करना इससे बढ़िया आप इसको कैसे लिख सकते हो m को निकालो बाहर और integration करो x to the power n का चीक है आया समझ ठीक है आया यह है आपकी कुछ properties जो कि ये दोनों काफी importance रखती है बहुत जादा महत्व रखती है importance रखती है ठीक है basic formulas हो गए है basic formulas हो गए है basic identities हो गई है अब basic questions की तरफ जाते है basic questions की तरफ जाते है तो ये है आपका आज का पहला question आपकी screen पर जो की दिखाई दे रहा है ये बोला क्या गया है बोला ये गया है anti-derivative, anti-derivative मतलब integration, anti-derivative को एक integration भी बोलते है integral भी बोलते हैं ठीक है बताया था integration और anti-derivative, anti-derivative मतलब integration Anti-integration मतलब dipperu generation ठीक है तो ये है question देखते हैं कितने बच्चे कर पाते हैं हमें बोला कیا गया है हमें बूला है कि integration find करना है किसका given function है उसका क्या करेंगे चिंपल अभी अभी property बताई है हमने जस्ट अभी अभी property बताई है है जो कोशन है इसको पहले कैसे लिखोगे इसको लिखोगे इंटीग्रेशन किसके रस्पेक्ट में है बाइविस सी बात है वेरियेबल आपका एक्स है तो यह कुछ इस तरीके से लिखा साइन एंगल है 2x माइनस का 4e to the power 3x integration किसके रस्पेक्ट में हो रहा है एक्स के रस्पेक्ट में तो क्या हो जाएगा dx हो जाएगा dx हो जाएगा ऐसा है यह कुछन का फॉर्म इस तरीके से अब यहां से लगेगी पहली प्रॉपर्टी क्या अभी अभी बताई प्रॉपर्टी क्या बताती है यह बोलती है कि अगर दो फॉंक्शन है वो दोनों क्या है या तो addition या तो subtraction दोनों में applied होता है तो बहार और integration क्या होगा 4e to the power 3x integration with respect to dx अब आखरी वाली यह थर्ड प्रॉपर्टी है याद है यह वाली प्रॉपर्टी है कि भाई दो फॉंक्शन है तो दोनों को क्या कर दो ब्रेक कर दो अब next वाली प्रॉपर्टी अगर कि यह multiplication में है किसी फॉंक्शन के साथ या divide में भी constant term को क्या निकाल दो बाहर की तरफ निकाल दो कैसे m into x to the power n था m को निकाल लिया बाहर बाहर की तरफ निकाल दे तो यह क्या बन जाएगा यह इस तरीके से बन जाएगा minus का 4 integration of e to the power 3x integration with respect to dx और यहां क्या हो जाएगा simple sine 2x integration किसके respect में dx के respect है अब जड़ा यहां पे आप लोगों के लिए answer लिखने से पहले जरा हम identity लिख देते हैं या formula लिख देते हैं कि हम कौन सा use कर रहे हैं ताकि आप cushion को देखो बगल में formula देखो तो दुबारा देख दे के formula आपको याद हो जाएं क्योंकि paper में कुछ भी नहीं मिलेगा list विस्ट कुछ नहीं मिलेंगी अब यहां हम बगल में लिख देंगे यह formula होता है फिर paper में क्या गरोगे अगर formula ही याद नहीं होंगे तो पहला integration of किसका integration by sine of angle ax किस से रह सकत में ax के रह सकत में यह क्या हो ज कि क्या होता था यह होता था e to the power ax divided by a plus में c यहां भी constant c आएगा यहां भी constant c आएगा दोनों लिख दिये दोनों याद होगे भई वो प्लेस c है वो थोड़ा सा छुप गया है तो इसको यह दोनों c consider करके चलो एक ही के हैं ठीक है अब इसको करना है इसको solve करते हैं तो यह क कि माइनस का चलो भई माइनस का 4 च्रिक है और यह था एकी P पावर 3x2 और दोनों का constant हमने जी लिया वह इसका भी constant c आएगा इसका भी constant c आएगा इसका c1 बोल दो इसका ने क्या बोल दिया इसका बोल दिया c1 इसका बोल दिया c2 और ये common constant c1 plus c2 बोल दिया अब इसको हम किस तरीके से लिख सकते हैं इसको आप लिखना चाहो तो आप इसको इस तरीके से लिख सकते हो minus का 1 by 2 cos of angle 2x minus का 4 by 3 into e की power 3x plus में constant c ये है आपका integration इस तरीके से आप करोगे ठीक है आई बाते समझ में सभी को अच्छे से बढ़िया दरीके से very good very good शाबाश बहुत अच्छे चलो आगे बढ़ते हैं basic से थोड़ा सा थोड़ा सा और question को थोड़ा सा और थोड़ा सा critical and tough बनाते हैं next question आपकी screen पर यह रहा थोड़ा सा उससे जिसे बोलते हैं थोड़ा सा leveled up question अब जो question है यह basically दिखतो रहा है algebra का integration करनी है algebra की मतलब x की term से उन्हें algebra बोला जाता है अब यहां लगेगा क्या यहां लगने तो वाला है यही वाला formula x to the power n का formula ठीक है अब यह होता क्या है यह होता है यह होता है आपका x की power n plus 1 divided by n plus 1 plus में c अच्छा होता तो यही है लगेगा भी यही लेकिन लगेगा कैस लगेगा कैसे formula तो चलो ठीक है लगेगा जो लगेगा सो लगेगा बट यह denominator में रूट x है यह बड़ी दिक्कत दे रहा है यह ना बड़ी confuse कर रहा है करें कैसे होगा कैसे समझ नहीं आ रहा तो चलो आओ समझाते हैं देखो अगर यह कोशन को आप थोड़ा सा और detail में ब्रेक करके x की power 3 divided by root of x चीक है प्लस में integration 3x divided by root x प्लस में integration 4 divided by root x integration सबके dx के respect में हो रहा है तो सब में लिख दिया dx चीक है इतना सभी को समझ आया बड़ी ब्रेक कर दिया बाकी इसको क्या करें ब्रेक ही करने का एक option बचता है अब अगर आपको याद हो क्या आप लोगों ने छोटी ख्लास में पड़ा है कि अगर x की power या root of x उसको कैसे लिखा जाता हैc की power 1 by 2 लिखा जाता है ऐसे लिखा जाता है बिल्कुल ऐसे लिखा जाता है तो ठीक है इसको बताने का मतलब क्या था मतलब सिंपल बताने का मतलब ये था कि जो टर्म है ना ये वाले सिरफ इसको बता रहें फिलाला भी बता सॉल करके इसको बता रहें इसको हम कैसे लिख सकते हैं इसको इस तरीके स से लिख सकते हैं लिख़ा जा सकता है ठीक है उससे फाइदा क्या हो है दिखो से फाइदा है यह होगा x action x दोनों क्या है बेस एम है तो पावर अगर डिवाइद में अगर यह सेम होती है और डिवाइड हो तो क्या हो जाती पावर माइनस मतलब समझ नहीं आया अभी समझाते हैं देखो हमारे कहने का यह मतलब था कि अगर X की पावर M divided by X की पावर N होता है तो वो क्या होता है X की पावर M माइनस का N होता है X की पावर M माइनस का कर रहे हैं सिंपल नॉर्मल कर रहे हैं एक्स की पावर 3-1 बाइटू कितना हो गया एक्स की पावर 3-1 बाइटू तो यह कितना बन गया यह बन गया एक्स की पावर 5-2 मतलब अपन लोगों को integration इसका करना है मतलब यह जो था यह ऐसा बनेगा आया समझ तो अगर इसको हम अब solve करें अब इसको खोलें तो यह कुछ ऐसा बनेगा integration एक्स की पावर 5-2 integration with respect to dx अब further इसको solve करें इसको देखो इसकी पावर है 1 और इसकी पावर है 1 बाइटू तो 1-1 बाइटू क्या हो जाएगा 1 बाइटू और 3 चला जाएगा भार प्रापर्टी का यूज करते होए तो यह जाएगा 3 integration of x की पावर 1 बाइटू ठीक है इतना समझ आया simple कुछ नहीं किया है simple इसमें 1 थी पावर इसमें 1 बाइटू थी वही चीज लगाई 1-1 बाइटू बाइटू बचेगा सिमिलरली यहां से फोर बाहर लिया यह सिर्फ वन बाइटू एक्स है और डिनॉमिनेटर में है उपर जाएगा तो क्या हो जाती है पावर रेसिप्रोकल हो जाती है तो यह क्या हो जाता है माइनस का तो यह कुछ ऐसा बन समें और इंटीग्रेशन आफ एक्स की पावर माइनस का बन बाइटू रूट लगा है तो क्या बन जाएगा रूट लगा है तो क्या बन जाएगा माइनस का बन जाएगा रूट लगा है तो क्या बन जाएगा माइनस का बन जाएगा और डिनॉमिनेटर से निमेरेटर में लेके आ रहे हैं तो क्या बन जाएगा माइनस का बन जाएगा इस तरीके से और इंटिग्रेशन किसके रस्पक्ट में हो रहा है भाई डी एक्स के रस्पक्ट में हो रहा है अब नॉर्मली पर दो कौनसी आइडेंटिल लगानी है नहीं लिख रखी वोरी न लिख रखी यहीं वाली लगानी है एक्सटु दढ़ फावर एंटिग्रेशन विद रस्पक्ट टो एक्स वील भी कोस तु N की पावर n प्लस 1 divided by n प्लस 1 प्लस में C ठीक है इसको फर्दर सॉल कर दो और खतम कुश्चन यह बन जाएगा आपका किसके बराबर एकस की पावर 7 by 2 divided by 7 by 2 ठीक है प्लस में 3 x की पावर 3 by 2 divided by 3 by 2 प्लस में 4 x की पावर यह बन जाएगा 1 by 2 माइनस 1 by 2 प्लस 1 करोगे तो क्या बनेगा 1 by 2 और यह बन जाएगा इस तरीके से इसको फॉर्दर हम cleanly solve करें तो यह आजाएगा अपने पास दो बटे साथ 2 by 7 into x की पावर 7 by 2 ठीक है प्लस में 3 out 3 cancel तो यह बन जाएगा 2 x की पावर 3 by 2 and 2 पर चला जाएगा यह बन जाएगा 8 into x की पावर 1 by 2 यह आएगा आपका answer ठीक है integration of this वाला part detail में समझाया है पूरा अच्छे से clean शेव पूरा अच्छे से detail में completely solve करके बताएगी कैसे होगा कहां से होगा किदर से आएगा कौन सी identity बिल्कुल 0 basic से बिल्कुल ऐसे पढ़ा रहे हैं जैसे बिल्कुल नहीं आता आप लोगों को ठीक है चलिए अब बात करते ह है next question की अब यह question आप लोगों का self है इसको आप खुझ से try करना just बिल्कुल repeat है अब इसमें क्या करोगे simple सी बात है यह क्या है आपका क्यूबिक क्यूबिक polynomial है क्यूबिक पॉलिनोमिल है और नीचे क्या है quadratic है अब simple सा काम इसमें यह बनता है क्या यह divide हो रहा है अगर आप ध्यान से देखो ना तो यह हां बिल्कुल डिवाइड हो रहा है बिल्कुल डिवाइड हो रहा है पूरा completely डिवाइड हो रहा है simple आप एक तरीका इस से भी कर सकते हो कि भाई यह x2 ले लिया अंदर की तरफ x-1 बच गया प्लस 1 ले लिया और यह बन गया x-1 इसको हम बोल स से x2 बहार निकालके अंदर बच गया x-1 यहां से प्लस 1 बहार निकालके बने जाए अब इसको x-1 से x-1 काट दो बचेगा क्या सिरफ यह बचेगा इसका integration करना है क्या बड़ा काम है ठीक है तो यह कुछ से है बट बता तो हमने दिया ही है आगे बढ़ते हैं next question के और next question के यह रहा आपका next question क्या यह आप लोग कर पाओगे हाँ जी क्या इसको solve कर पाओगे देखो हमने पढ़ा है क्या पढ़ा है कि कुछ बच्चे ना यहां पर जो mistake करते हैं वो हम अभी करके दिखाएंगे देखो कुछ बच्चे mistake क्या करते हैं पता है कि हमने formula दो formula पढ़े है क कि इसको ऐसा पढ़ा है integration of second square x पढ़ा है अभी अभी formula बताया था आपने कि second square x integration क्या होता है ठीक है और ऐसे ही जो आपका लगता है यह पूरा गलत है क्या हम differentiation ऐसे करते हैं नुमरेटर अपन डिनॉमिनेटर की फॉर्म में होता है तो नहीं उसमें क्या लगता है कोशिंट रूल लगता है तो ऐसे के integration कर सकते हैं बिल्कुल नहीं कर सकते हैं ठीक है तो इस case में क्या करना है जैसा कि हमें पता है कि नुमरेटर और डिनॉमिनेटर मतलब कोशिंट रूल होता नहीं है integration में और आप तक हमने पढ़ा नहीं है आप तक हमने सिरफ basic पढ़ा है तो इसको भी basic से ही करना है अब इतना भी basic नहीं करना है कि सब कुछ ही गलत कर दो ये गलत है अब सही कैसा होगा देखो समझाते हैं देखो आप लोगों को 10th class में कुछ चीजे बताई गई थी क्या क्या बताई गई थी वो मैं एक बार फिर से बताना चाहूँगा कि जो हम secant लिखते हैं वो होता है आपका cos का reciprocal मतलब secant x can be written as 1 by cos similarly आपको जो cosecant होता है उसको हम कैसे लिख सकते हैं उसको लिख सकते हैं 1 by sin उसको कैसे लिख सकते हैं 1 by sin की form में लिख सकते हैं तो ये ऐसा ही तो दिख रहा है तो इसको हम कैसे लिख सकते हैं it can be written as 1 by cos square x whole divided by 1 by sin square x integration with respect to dx तो अब इसको further solve करा जाए तो ये क्या बन जाएगा ये बन जाएगा sin by cos ये बन जाएगा sin square x divided by cos square x integration with respect to dx और ये सीधा सीधा बन जाएगा form tan का मतलब ये बन जाएगा tan square x dx पता लगा ना tan कैसे आया tan नहीं होता tan होता tangent theta tangent of angle x ठीक है तो यहाँ से sign चला गया numerator मे cost चला गया denominator में ये तो आप लोगों को पता लग गया होगा ना कैसे बना यहां से simple a by b divided by देखो चलो जिसको नहीं आया उसके लिए भी बता देते हैं जिसको नहीं आया उसके लिए भी बता रहे हैं बट देहान से देखना देखो ऐसा है ये कुछ ऐसा है a by b divided by c by d ये कुछ ऐसा बन जाता है a by b divided by c by d ऐसा ही बनता है अब ये divide को जब हम multiply करते हैं तो denumerator में c denominator में वही तो चीज की है sine by cos और tan आपको पता है tan क्या होता है sine theta by cos theta, sine of angle x divided by cos of angle x, tan आ गया अब tan square x का भी हमें नहीं पता है tan square x का भी हमें कोई भी integration नहीं होता tan square x का अब तक तो नहीं पढ़ा होता होगा तो पता नहीं अब तक तो नहीं पढ़ा, अब तक हमने नहीं पढ़ा रखा, तो मतलब वो जो पढ़ार क्या है वही करने पड़ेंगे, अब तक तो वही करने पड़ेंगे तो यहाँ से हमें फिर से 10th class की याद आई क्या याद आई 10th class important थी देख लो कितनी बार यूज हो रही है ठीक है 10th class की याद आई और हमने बोला कि ना एक identity होती थी trigonometric identity जो की होती थी one plus second square x is equals to 10 square x होती थी याद आया कुछ एक identity होती थी one plus second square x is equals to 10 square x के बराबर होती थी इसका यूज क्या है सिरफ 10 square x है 10 square x for second form में लिख सकते हैं क्या आजी बिल्कुल लिख सकते हैं कैसे इसको लिख सकते हैं integration of second mistake है mistake है error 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 हाँ एक छोटा सा mistake किया है हमने छोटा सा नी ब्लंडर ही किया है यह ऐसा होता था यहाँ पे stand की जगास वो लिख दिया है यह होता था one plus seconds one plus 10 square x one plus 10 square x is equals to second of square x second square x यह होता था actual identity होती थी हमने थोड़ा सा mistake कर दी थी ठीक है यह होती थी identity one plus 10 square x is equals to second square x यह चीज होती थी आब क्या अब आब क्या करेंगे यही लगाएंगे यहाँ पे कैसे लगाएंगे ऐसे लगाएंगे देखो वही हम लिख रहे थे यह क्या हो जाएगा सिकेंट स्क्वेर एक्स माइनस का वन integration with respect to dx कैसी किया 10 square x इदर ही रखा माइनस वन उदर चला गया तो क्या बन गया माइनस का बन गया अब इसको सॉल कर सकते हैं इसको सॉल करेंगे तो यह क्या बन जाएगा इसको सॉल करेंगे तो यह बन जाएगा integration of सिकेंट स्क्वेर एक्स माइनस बाहर वन का integration dx के respect में यहां भी dx आएगा तो यह क्या बन जाएगा सिकेंट स्क्वेर एक्स का अभी अभी integration का formula बता रखा है क्या होता है वो होता है 10x वन का क्या हो जाएगा वहीं सिंपल डी एक्स है एक्स का क्या हो जाएगा एक्स और प्लस में सी मतलब यह है आपका integration of that part क्लियर है इंटीरेशन ऑफ सिकेंट स्क्वेर एक्स डिवाइड बैक और सी केंट स्क्वेर एक्स विल बी इक्वल्स टू टैने एक्स माइनस का एक्स प्लस का सी बिलकुल सही बात है बिलकुल सही बात है इसमें से एक कोशन दिया है आपको homework के तौर पे यह सेल्फ एसाइमेंट है कोशिश करना ट्राइ करना उसे करने की वैसे हमने बता ही दिया है वो कुशन वैसे हमने बता ही दिया है कि होगा कैसे ठीक है अब बढ़ते हैं next part की और next topic की और जो की क्या है method of integration method of integration जो basically 3 parts होते हैं ठीक है basically 3 parts होते हैं वो क्या क्या होते हैं यह आपको स्क्रीन पर दिख रहे हैं substitution method partial fraction method and parts method अगर हम बात करें substitution method की substitution method में क्या करते हैं हम substitution method में एक function को substitute कर दिया जाता है substitute मतलब आप लोगों ने cricket का game या football का game या hockey का game या फिर कबड़ी का game देखा होगा हम क्या करते हैं player को substitute कर देते हैं मतलब वो जो player इंटिग्रेशन fx का ठीक है dx के respect में अब इस x के function को replace करके हम क्या कर देते हैं हम कर देते हैं integration fg of x बना देते हैं इसको ठीक है इसको replace करके substitute करके दूसरा function मना देते हैं अच्छा किया क्यों जाता है किया क्यों जाता है अब game में किसी भी xyz game में हम player को substitute क्यों करते हैं या तो वो जादा ठक गया हो ठीक है या तो उससे goal नहीं हो रहा हो या score नहीं हो रहा हो या फिर वो इच्छो की ना हो खेलने का ठीक है तो या फिर उससे बढ़िया player बैठा हो बाहर जिसको हमें अंदर बेजना है दोनों player अच्छे हैं बट वो क्या हो लियाननमैसी हो फूटबोल की बात करते हैं ठीक है ऐसे ही same इस में होता है क्या पता यह हो जाए बट हमें रोनालडो या फिर मैसी को बेज़ दिया रोनालडो और मैसी क्या करेंगे फटा वर्ट गोल गर क्या जाएंगे ठीक है तो substitution क्या करता है जल्दी से काम खतम क्या अपना काम खतम हो गया integration खतम थेक्ई है वो काम होता है substitution method का ठीक है दूसरा method क्या होता है पार्शल fraction ये basically denominator में किया जाता है ठीक है जब denominator अत्रम तिग्रम लगा है मतलब थोड़ा सा अजीव सा denominator दिखता है तब यहां partial fraction किया जाता है मतलब fraction को parts में break कर दिया जाएगा मतलब denominator को तोड़ दिया जाएगा denominator को break की form break कर दिया जाएगा और by parts क्या होता है ये तो बड़ा famous है ये basically by parts मतलब यहां use होता है आपका क्या you dot product rule of integration जिसमें क्या होता है जिसमें होता है आईलेट जिसमें क्या यूज होता है प्रोडाक्ट रोल आईलेट का मतलब आप लोगों को पता होना चाहिए आईलेट का मतलब होता है बताओ बताओ चलो ठीक है कमेंट करना की आईलेट का मतलब क्या होता है फैर हम्हाइभ गरता है ते इसका मतलब dakika हर एक लैटर का अलग से एक हर एक लैटर नहीं हर एक अल्षाबेट का अलग ही मतलब होता है आईफ ओर आइफ और फार praticamente आ इंवर्स इंवर्स फंक्षन्स ल एल ए टी ती बज़ फिर टीन शब्बिशेंगों मुद्वर्ट का कमेंट करके बता देंगी क्या होता यह यह नहीं होता है कि इतना गरी शायोग सटे ओग अभी हम स्टुडी कर वा रहे हैं कि चीज की अभी हम बताते हैं आपको कौन सा substitution method क्या होता है जैसा कि हमने अभी अभी बताया for example के तौर पे लेना एक छोटा समय example देना चाहूंगा इसके regarding ताकि आपको जल्दी समझा जाए जैसे हमने बोला कि मेरे को integration करनी है थोड़ा सा दूसरा pen change करते है जैसे कि मैंने बोला कि integration करनी है किस चीजी की भाई 10x की करनी है किसके respect में करनी है secant square मतला करनी तो x के respect में है integration किसकी करनी है भाई इसकी integration करनी है 10x into secant square x dx अब करन तो सकते हैं normally कर सकते हैं बट यहां हमने देखा कि हम substitute कर देंगे अब substitute करेंगे तो यह क्या हो गया, अगर आप थोड़ा सा ध्यान से देखो और थोड़ा सा दिमाग लगाओ यहाँ पे तो 10X का differentiation क्या होता है secant square X होता है 10X का differentiation क्या होता है secant square X होता है, अब ऐसे मत कर देना U.V नहीं लगाना है भी इसमें U.V कब लगता है, जब different functions होते है दो अलग-अलग function होते है यह दोनों के दोनों trigonometric function है यह दोनों के दोनों क्या trigonometric function तो यहाँ पे हमने बोला, हमने अगर tan को क्या put कर दिया 10X को put कर दिया T, मतलब एक दूसरा function function था X का बट हम दूसरे function में उसको convert कर रहे है मतलब T में convert कर दिया और यह बन जाएगा कुछ ऐसा यह बना क्या, यह बना DT by DX भाई, जब हम 10X को T की form में convert कर रहे है तो यह जो DX है DX भी तो convert होगा बिलकुल, तो यह कुछ ऐसा हो जाएगा यह हो जाएगा आपका की secant square X into में DX will be equals to DT तो यह X से दूसरे parameter में convert हो गया by using substitution और यह कुछ ऐसा बन गया यह बन जाएगा T into में DT क्या बन गया T into DT अब यहाँ पे क्या हम normal formula लगा सकते हैं normal formula मतलब यह वाला X की power N DX integration यह क्या होता है X की power N plus 1 divided by N plus 1 plus में C ठीक है यह होता है सभी को पता है न तो यह क्या हो जाएगा यह हो जाएगा T की power 2 divided by 2 plus में C हाजी आई बात समझ अब T क्या हो जाएगा भई T तो हमने अभी बताया कि tan है तो मतलब इसका जो integration है वो किसके बराबर है वो है tan square X divided by 2 plus में C ठीक है मतलब अच्छ यह तो चलो एक question ही करवा दिया पूरा गापूरा एक question ही ले लिया question ही करवा दिया बट normal तरीका बताते है function function करके इसका बताते है कि होता क्या है देखो simple तरीके से अगर आप समझो तो इसमें क्या होता है एक function होता है पूरा ये पूरा एक function है जिसमें बेसिकली ध्यान से दखना जब हम substitute करते न जब हमने यहां से इसको substitute करने बैठे तो हमेशा याद रखना जिस चीज को हम substitute कर रहे है उसका differentiation question में फ्रेजन होगा क्यों प्रेजन होगा reason क्या है भाया ये dx भी तो replace होगा parameters भी तो change होगे क्या change होगे parameters भी तो change होगे तो यह क्या होगा parameters होगे तो dx replace हो जाएगा तो ये replace होगे क्या बनेगा ऐसा बनेगा मतलब सीदी सीदी भाषा में अगर बात करें तो अगर हम integration कर रहे है f of x का किसके respect में dx के respect में तो हम क्या करते हैं हम इस x को replace करते हैं इस x को replace करते हैं function of t की form में function of t की form में जो की ये इस तरीके से बन जाता है f of t dt ये कुछ ऐसा बन जाता है f of t f dash t dt ठीक है और यह फिर ऐसा बन जाता है directly क्या ऐसा बन जाता है और यहां पर आप value put कर सकते हों यहां पर आप directly value put कर सकते हों ठीक है ऐसे नहीं समझाता maximum को इसकी लिए हमने example के तौर पर ये बताया था देखो द्यान से फिर questions करवाते हैं और detail से समझाएगा और अच्छे से समझाएगा कि हुआ कैसे करेंगे कैसे समझेंगे कैसे ठीक है आगे बताएं अच्छा अब ये चार formula लिखे क्यों है याद करने के लिए नहीं ये बताने के लिए कि ये जो tan x का integration होता है वो log secant x plus c होता है अच्छा एक और होता है एक और missing है इसमें जो कि क्या है ये होता है minus का log cos x minus का log cos x plus में c ये भी formula होता है आपका tan x का अब ये रीजन अच्छा reason बता रहते हैं ये निकाले कैसे जाते हैं ये substitution method से ही निकाले जाते है 10x b cortex b secant x b and cosecant x b ठीक है एक तरीका बताएंगे अच्छा next question है एक simple सा method तीका बता देंगे simply बता रहते हैं कि होता कैसे तो simple सी बात है टैन है टैन को कैसे लिखा जाता है टैन को लिखा जाता है sign x by cos x 10x को लिखा जाता है sign x by cos x इसी तरीके से लिखा जाता है ठीक है अब जैसा कि हमने बताया कि substitution method क्या करता है function को replace करता है तो यहां जड़ा देखो जैसा कि हम बता रहे थे कि substitution method में क्या होता है जो function है उसका differentiation भी present होगा उसका differentiation भी present होगा तो ये क्या हो जाता है अगर आप थोड़ा सा ध्यान दो कि cos का अच्छा यहाँ पे थोड़ा सा confusion आपको होगी कि हम सिरफ cos को ही t put क्यों करते हैं देखो यहाँ मैंने क्या बोला cos x को t put कर दिया ठीक है इसका differentiation होगा minus का sin x dx is equals to dt यह minus है तो यह plus यहाँ जाएगा minus तो यह कुछ ऐसा बन जाता है integration minus का dt divided by t अब कुछ बच्ची यह बोलेंगे बिल्कुल बोलेंगे कुछ नहीं सारे सारे बोलने चाहिए कि यहाँ cos को t put क्यों किया sin को क्यों नहीं put किया t हमने बोला कि अगर इस function को थोड़ा ध्यान से देखो तो sin x numerator में है और जो cos x है वो denominator में है अगर हम sin को t put करते तो sin x का differentiation क्या होता है cos x होता है cos x numerator मे बट यह है denominator में अगर इसको proper तरीके से लिखा जाए न यह sin x by second x है यह sin x by second x है second x का क्या करना हमें second x का करना ही कुछ नहीं है हमें तो इस cos का लेना देना है sin का लेना देना है ठीक है तो अगर इसको और detail से समझो तो यह break होके यह actual में यह होता है इसलिए हमने cos लिया है ठीक है into में 1 by cos है यह 1 by cos तो 1 by cos का तो differentiation present ही नहीं ना function में function में तो present sign cos x का differentiation present है सिरफ cos x का denominator वाला cos x तो यह क्या बन जाएगा ऐसा बन जाएगा minus का dt by t और यह क्या बन जाएगा यह बन जाएगा minus का log t पता है ना 1 by x का और यह हो जाएगा 1 by log t की value कितनी है t की value और cos x या तो आप इसको ऐसे बोल सकते हो जो की हमने यह formula लिखा है या फिर इसको ऐसा बोल सकते हो की log of cos of x की power minus 1 जिसको secant x बोला जाता है cos की power minus 1 का मतलब 1 by cos 1 by cos मतलब secant x यह सारे के सारे substitution से निकाले वे formula हैं ठीक है अब इसको आप solve करके याद करोगे या normally याद रख लो वो आपकी भलाई है देख लो आपकी किसमें ज़्यादा भलाई है normally याद करके रखना है या फिर simply ऐसे याद रख सकते हो देखो याद करना भी easy तरीका है easy बता भी देते हैं कैसे याद करोगे simple 10x को जब हम integrate करेंगे तो क्या आजाएगा log secant x या फिर minus का log cos x cot को करेंगे तो क्या आएगा वह 10 में अगर secant आ रहा है या cos आ रहा है तो cot में क्या जाएगा sign आएगा ये दोनों याद होगे अब बाकी बचा second secant क्या होगा second का जब differentiation करते second x into tan x होता है यहाँ जब integration करेंगे तो क्या हो जगा log secant x plus tan x जो cos secant x होता है उसमें तो minus लगता ही है तो ये क्या हो जगा log cos secant x minus cot x plus c चालो तो ये हम questions लेके आए हैं आप लोगों के लिए basically substitution part से substitution method से तो सारे के सारे करवाएंगे कुछ homework के तोर पे भी देंगे आप लोगों को ये सारे के सारे substitution method के questions है सारे के सारे अब इसमें आपको सिरफ analyze करना है कि इसको substitute करना है कि इसको value निकालनी है किसकी value निकालनी है ठीक है तो पहला question आपकी screen पर ये रहा integration of ये क्या है question है कि आपको integrate करना है 1 divided by x bracket log of x to the power m और ये जो condition हमें बता रहा है न जो आप इसके बगल में देख रहे है integration dx के रस्रट में है जो ये condition बता रहा है यहाँ पे कि जो x है वो 0 से बड़ा है और m 0 के बराबर नहीं है ये condition ध्यान से समझना है क्या condition का मतलब क्या अगर 0 से बड़ी हो जाएगी तो क्या हो जाएगा वही minus हो जाएगा log of minus की में कोई value होती है नहीं होती है m क्या है 1 के बराबर नहीं अगर 1 हो जाएगा तो क्या हो जाएगा अगर m की value 1 हो जाएगी M, अब यहाँ पे किस function को T put करें, किस function को, नहीं T put करेंा है, substitution method लगाना है, तो आपको पता ही लग गया होगा, log है, और लॉग का acceleration क्या होता है, 1 by x होता है, आपको पता है न, कि भढ़ी, log का differentiation क्या होता है, what is the differentiation of log x, d by dx of log x, वो क्या होता है वो होता है 1 by X और क्या 1 by X present है भाजी बिल्कुल present है बिल्कुल present है ठीक है और अगर X का डिफरेंसिेशन करो तो वो होता है 1 तो लॉग का क्या करेंगे ऐसा substitute ऐसा function substitute करना है ताकि पूरा का पूरा कौुशन उसमें cover up हो जाए पूरा का पूरा उसमें question क्या हो जाए cover up हो जाए कोशिश करो करने की ऐसा ठीक है अब इसको करते हैं चलो value put करते हैं तो हमने बोला यह कुछ ऐसा बन जाएगा integration ठीक है तो 1 by x into में dx वो क्या हो गया है वो हो गया है dt तो यहाँ पे जो value आई है log x की तो value हमने put करी है t तो 1 तो उपर है log x की value put करी t और 1 by x 1 by x dx वो क्या हो जाएगा वो जाएगा dt वो क्या हो जाएगा डीटी मतलब यह पार्ट बन गया अब कौन सी आइडेंटिटी या कौन सा फॉर्मला इसमें वैलिड है यही वाला तो फॉर्मला वैलिड है वन बाइ एक्स डी एक्स का जो की क्या होता है जो की होता है लॉग एक्स खुद प्लस में सी तो यह क्या बन ज पास चलो बहुत चलो नेक्स पेज यह जाएगा लॉग ओफ लॉग एक्स प्लस में सी यह तो इजी था आज इसी था सिंपल भाई लॉग एक्स को क्या पूठ किया लॉग एक्स को टी पूठ किया तो हमने देखा वहाई वन बाइक्स उसका डिफरेंशेशन प्रेजेंट है बाइक्स डिफरेंशेशन प्रेजेंट है तो 1 बाइक्स dX क्या बन गया, ditÑ यह पार पूरा क्या बन गया अपका, यह पार पूराइशा यहां पहीं मिस्टेख है यह फाल यह होता तो ही पूरा, अगर यह फीं नहीं होता तो यह इस तरीके से होता ही.. जब M given है बट जब M given है तब क्या होगा तब ये थोड़ा सा अलग बन जाएगा कैसे अलग बन जाएगा ये इसको लिखा जाएगा ऐसे integration of T की power minus का M dt clear है अब वो ही वाली identity लगेगी कौन सी वाली वो ही जो सब की identity होती है X की पावर N का integration with respect to X वो होता है X की power N plus 1 divided by N plus 1 मतलब इसको हम इस तरीके से बोल सकते हैं और जब इसका integration करेंगे होगा T की power minus का M plus का 1 divided by minus का M plus का 1 यही होगा भाई M था यह हम से चूट गया था बाकि यह इस तरीके से लिखा जाएगा इस तरीके से भाई T किये है ठीकी power N normally सब कुछ ठीक था formula सिरफ यह लगेगा formula यह लगेगा तो यह बन जाएगा और हाँ plus BC आएगा चीक है तो अब इसकी जब वेल्यू पूट करेंगे तो यह क्या हो जाएगा अगर यहां पर M नहीं होता तो भी हमने बता दिया कि होता कैसे अगर M नहीं होता तो कैसे करते वो भी देख लिया आपने अब अगर M है थोड़ा ध्यान से देखो ना तो इसमें किसी का डिफ्रेंशेशन प्रेजेंट है और ना तो किसी का कोई फंक्शन ऐसा है जो हम सॉल्व कर सकते हैं बस यह गिवन है एक्सुद पार फाइफ डी एक्स यह चीज़ गिवन है अब यहां हमें ऐसे कोशन में थोड़ा सा कोश हैं बताएं आपको तो यह एक्चेल में है एक्स फीकिवर धवर ऐ टी माइनस का वन होल्ड फीवन वvाइस मतलब यह पूरा एक है और इसको हम छेडि नहीं सकते रह तो संपल लेना पड़ेगा एक्सीव पावर थ्री माइनस का वन अच्चा जब एक्सका पावर माइनस का 1 भी लेंगे तो इसका differentiation होता है 1 का तो 0 हो जाएगा एकसी पावर 3 का होगा x square x square है क्या नहीं x की पावर 5 है x की पावर 5 तो x की पावर 5 को हमने break करा कुछ ऐसा x की पावर 3 into में x square उससे क्या होगा भाई x की पावर 5 को x की पावर 3 into तो एक्सी पावर 2 लिखने से क्या होगा? बहुत कुछ होगा. इसका डिफ्रेंशेशन क्या होता है? X स्क्वेर होता है, X स्क्वेर प्रेजेंट है, ठीक है, X की पावर 3 का क्या करेंगे? इसको हम X की 3 फोर में कनवर्ट कर देंगे. कैसे? समझाते हैं. देखो, इसको हमने ऐसे लिखा, integration of bracket, X की पावर 3, माइनस का 1, whole to the power 1 by 3, इसको लिखा, इंटू में X की पावर 3, इंटू में X स्क्वेर डी एक्स, मतलब थोड़ा सा हमें अब इजी लगने लगा, इस वज़े से इजी लगने लगा, क्यूंकि X की पावर 3, माइनस 1, मतलब ये maximum chance है कि इसी को ही हम T put करेंगे, क्यूंकि इसके पावर है 1 by 3, 1 by 3 को solve करना, इस next to थोड़ा सा difficult task, 5 को तो फिर भी जहां तक है तोड़ सकते हैं, बट हाँ, X की पावर 5 है, बट X की पावर 5 को हम break कर सकते हैं इस तरीके से, तो इसको हमने break कर दिया, उसका फाइदा क्या हुआ, वो भी समझाएंगे, देखो दियान से, देखो हमने बोला, हमारे पास, क्या क्या गिवन है, हमारे पास गिवन है कि X की पावर 3 माइनस का 1, हम इसको एक function ले ले लेते हैं T, तो X की पावर 3 क्या बन जाएगा, X की पावर 3 बन जाएगा T प्लस 1 बन गया, तो मतलब हाँ, थोड़ा थोड़ा लग रहा है कि हाँ भई हो सकता है, बट ये X स्कुएर का क्या करना है, और X, DX भी तो है, substitution में तर लगाना है, तो चलो out differentiation करते हैं, तो जब हमने इसकी differentiation करी, तो ये तो बन जाएगा 3 into X की पावर 2, इसको इसका differentiation किया, तो ये हो गया, DT by DX, मतलब X की पावर 2 into में DX, वो किसके बराबर है, वो है DT by 3 के बराबर, वो किसके बराबर है, DT by 3 के बराबर है, इतना समझ आया, वही X की पावर 3 माइनस 1 को T put किया, X की पावर 3 क्या हो गया, T plus 1 हो गया, ठीक है, तो इसका differentiation क्या, differentiating with respect to X, तो 3X square बन गया, differentiation of X की पावर 3, और T plus 1 का differentiation बन गया, DT by DX, और यह DX को multiply गया, तो यहां से मेरा इसकी value आ गई, वही यह, मतलब इन दोनों को हम कैसे लिख सकते हैं, DT by 3 लिख सकते हैं, और बाकी चीजों को बाकी चीजों को लिख लो अराम अराम से, अभी समझ आ जाएगा, integration, यह है, पू प्लस 1, DX की value कैया है, X square DX की value कैया है, DT by 3, तो यह हो गया DT by 3, मतलब question कुछ इस तरीके से बन गया हमारा, question क्या बन गया, कुछ इस तरीके से बन गया, ठीक है, अच्छा, जब इस तरीके से बन गया है, तो चलो आओ, आगे solve करें, आगे जब solve करेंगे, तो T की पावर 1 बाई 3 प्लस तीकी पावर 1 बाई 3 क्या बन जाएगा 4 by 3 कैसे 4 by 3 ठीकी पावर 1 by 3 into T power क्या हो जाती है add हो जाती है तो 1 by 3 प्लस 1 4 by 3 और फिर प्लस में ठीकी पावर 1 by 3 और integration हो रही है DT के respect में अब property का use करते हुए हम इसको break कर सकते हैं break करेंगे तो यह हो जाएगा प्लस में integration of T की पावर 1 by 3 with respect to DT यह बन गया इतना clear आसानी से solve भी हो सकता है कैसे आरे अब तो कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है integration करना है X की पावर N का किसके respect में X के respect में क्या बन जाएगा X की पावर N प्लस 1 बन जाएगा किसके respect में भाई X के respect में किया तो denominator में क्या आ जाएगा यही formula यही होता है X की पावर N D X का X की पावर N प्लस 1 डिवाइड़ बाई N प्लस 1 प्लस C दोनों formula ऐसी लगेंगे दोनों में ऐसी लगेंगे तो यह कुछ इस तरीके से बन जाएगा T की पावर 4 बाई 3 प्लस 1 जो की कितना बनेगा 7 बाई 3 जो की कितना बनेगा 7 बटे 3 और यहां आ जाएगा 7 बाई 3 similarly प्लस यहां बनेगा T की पावर 4 बाई 3 डिवाइड़ बाई 4 बाई 3 आया ना समझ देखो confuse मत होना यहां पे यह कुछ ऐसे किया हमने 4 बाई 3 प्लस 1 यह क्या हो जाएगा 4 प्लस 3 बाई 3 जो की 7 बाई 3 बनेगा similarly 1 बाई 3 प्लस 1 क्या बनेगा 4 बाई 3 ही तो बनेगा ठीक है आया आच्छा याद मत भूल जाना करते करते यह मत भूल जाना की C भी लगेगा ठीक है C लग गया आंसर आगया T की वेलिव पूट कर दो T क्या था X की पावर 3 माइनस वन थाटी X की पावर 3 माइनस 1 तो यह हो जाएगा X की पावर 3 माइनस का 1 होल की पावर 7 बाई 3 यहां पे लिखेंगे तो यह हो जाएगा 3 बाई 7 और प्लस में ये होगा 3 by 4 ये होगा X की पावर 3 माइनस का 1 4 by 3 प्लस का C जो complicated question लग रहा था जो थोड़ा सा मुश्किल question लग रहा था break करके X की पावर 3 5 को X की पावर 3 इंटो X की पावर 2 बना दिया और उसको fatak से solve कर दिया मतलब fatak से तुरंत ठीक है क्या चीज़े होती हैं यहां पर important important होता है कि एक बार आपको दिमाग में चीज़े आ जाएं क्या की लेंगे किसको substitute किसको करेंगे एक बार substitution पता लग गई कि substitute किसको करना है फिर तो फिर तो काम असान हो जाता है फिर तो काफी जादा काम असान हो जाता है ठीक है जैसे यहाँ पे हमें पता लग गया था कि भई एक्स की पावर थ्री माइनस वन को ही टी पूट करना है तो मतलब एक्स की पावर थ्री माइनस वन को टी पूट करना है तो एक्सक्वेर होना चाहिए एक्सक्वेर की जरूत बहुत ज़्यादा तो जब एक स्कुएर की जरुती तो हमने बोला वही एक ही तरीका है एक स्कुएर आने का कि एक्स की पावर फाइव को हम ब्रिक कर सकते हैं ऐसे तो ब्रिक कर दिया यह हमारा आंसर आगए ठीक है क्लियर है फंडा चालो अब एक और मस्त बिल्कुल जहकास कोशन जो की आपकी स्क्रीन पर आपको दिख रहा है जो की यह रहा क्या यह हम होंवक नहीं देंगे सोच रहेते होंवक देने की बट नहीं देंगे फिकर मत करो ठीक है यह है आपका कुशन इसमें क्या करना है इसमें भी इंटिग्रेशन करनी है इसमें भी क्या करनी है इं सिदूशन करेंगे लेकिन एक समय ऐसा कुछ तो दिखी कि करा जाए और इसमें तो कुछ ऐसा दीखी नहीं रहा है कि सब्सूच्जूटं करा जाये one है one माइनस 2x है तो ऐसा तो पुछ नहीं है तो अगर ऐसा कोश्ण बने तो इसमें क्या कर देंगे वह टैन को कर दो substitute नई टान को break करना है छोगा करना है किस तरीके से ब्रेक करना हैं को ब्रेक कर दो साइन बाय कॉस कैसे ब्रेक करना है साइन एक्स डिवाइड़ बाय कॉस एक्स इस तरीके से उससे क्या होगा उससे देखते हैं क्या होगा वह पहले तो इसको जड़ा एक्सपैंड की फॉर्म में करें एक्सपैंड फॉर्म में करें जब हमने इसको एक्सपैं Cos x integration with respect to dx अच्छा इसको further हम solve कर दें तो यह कुछ ऐसा बन जाएगा Cos x divided by Cos x minus sin x minus sin x यह चीज बन जाएगी ठीक है जब इसको break करोगे tan की value put करी sin by cos इसको further solve किया LCM होगा Cos x minus सब्सक्राइब इस तरीके से बन जाएगा ठीक है अब यह इस तरीके से बन गया अब सोच लेते हैं कि क्या T put करें तो हमने बोला Cos x यह पूरा का पूरा एक है Cos x minus sin x Cos x minus sin x पूट करेंगे दो function आएगे उपर सिर्फ और सिर्फ कॉसेक्स है तो यहां भी यहां भी हम Cos x की अगर differentiation करें या integration करें तो वो क्या होगा तब भी बात नहीं बनेगी मतलब फिर कुछ जोल करना पड़ेगा मतलब इसमें करना पड़ेगी थोड़ी सी कारस्तानी अब कारस्तानी कौन सी करने पड़ेगी वो भी समझना देखो इतना करने के बाद हमने यह पाया कि इसको हम कुछ नहीं कर सकते मतलब इसको अभी भी नहीं छेड़ सकते इसको अभी भी इसकी इसको solve गरने sign को subtract कर दिया लेकिन फिर question वहां से ये raise हुआ कि sign को subtract और add करने का फाइदा ही क्या है सिरफ a cos में sign रहेगा और a cos मतलब a cos ही है a cos में sign रहेगा और sign अकेला रहेगा मतलब एक तो चलो ठीक है फिर दूसरा sign क्या करेगा जख मारेगा नहीं तो फिर याद आया कि यहां plus minus का concept तो अच्छा है कि plus sign x plus sign x और minus का sign x तो अच्छा concept है good concept है बट यहां दो cause होते ना तो और भी मज़ा आ जाता तो दो cause करना क्या मुश्किल काम है नहीं यहां हमने क्या बोल दिया यहां हमने कर दिया multiplying and dividing by 2 multiplying and dividing by two two से multiply किया two से divide गया तो यहां पर कुछ यह ऐसा two two बन गया ठीक है two two बन गया तो इसको हमने कुछ ऐसा लिख दिया चल भाई next page आ जाओ next page तो यह बन गया one by two तो आ गया बाहर और यह बन गया two of cause x ठीक है divided by यह है cause x minus का sign x हाँ अब जो हम बोल रहे थे कि plus का cause x minus का sorry plus का sign x minus का sign x अब कर सकते हैं तो चलो वो भी कर दिया plus का sign x भी कर दिया और minus का sign x भी कर दिया उससे फाइदा क्या होगा अब यहां से बहुत जादा फाइदा मिलेगा आपको कैसे मिलेगा वो भी देख लेना one by two तो देखो सबका common है ही यह हमने बाहरी रख दिया है सबका common है integration दो cause हैं एक cause को ऐसे ही रखा इसके साथ रखा है minus का sign इसके साथ क्या रखा है minus का sign ठीक है अच्छा फिर plus का cause x और दूसरे के साथ रखा है प्लस का sign x इस तरीके से रख दिया ठीक है दो cause है एक cause इदर एक cause इदर इसको एक sign minus का यहां रखा है एक plus का sign इदर रखा है और side by side हमने denominator भी break कर दिया है like this cause x minus का sign x and cause x minus denominator तो minus ही है sign x कि कि इतना समझ आ गए सभी को भाई यह पूरा एक है और यह पूरा integration हो रहा है dx के respect और यह है बाहर की तरह bracket जो कि इन दोनों terms में 1 by 2 common है कैसे किया एक बार फिर से confusion हुई होगी बिल्कुल हम मानते है देखो हमारा question था कि integrate करना है 1 by 1 plus 10 x को तो कुछ भी नहीं बन रहा substitution करने का कुछ भी जुगाड़ पानी नहीं बन रहा तो हमने simple 10 x को क्या पूट कर दिया sin x by cos x वो बगल में लिख रखा तो जब हमने किया तो हमारे पास question बन गया ऐसा वही ऐसी form में बन गया था अब ऐसी form में बन गया तो पूरा दिमाग लगाने के बाद भी हमको नहीं दिखाया कुछ भी नहीं दिखा substitute करने लाइक तो फिर हमारे दिमाग की उपज ये आई कि अगर sign को plus minus कर दें तो होगा तो ठीक बट एक अकेला एक sign तो चलो इसके साथ चला जागा और फिर हमने बगल में sign और sign को minus कर दिया एक बड़ sign x plus sign x minus तो एक cos के साथ minus का एक cos के साथ plus का इतना समझ आया ठीक है अब ज़रा ध्यान से अगर हमने देखा तो ये term तो cancel हो गई ये क्या बच गया ये बच गया 1 by 2 ब्राकेट integration break कर दिया प्रापर्टी लगा के break कर दिया ये हो गया integration of dx प्लस में integration of cos x plus में sign x divided by cos x minus में sign x ठीक है ये चीज़ आई समझ भाई ये वाला पार्ट क्या हो गया ब्रेक हो गया ये एस इड़ इस बच गया तो अब आप देखो ज़रा ध्यान से numerator का differentiation denominator का differentiation numerator में present है कैसे या इसका इधर नहीं present है इसका देखो इसका अगर हम differentiation करें तो ये वा sign x negative का cos x positive का बट अगर ध्यान दो थोड़ा सा अगर ध्यान दे तो ये denominator में है denominator वाला हम बहुत कम chances होते हैं कि बुट करते हैं क्योंकि ये one by cos x minus sign x है maximum time denominator को ही लिया जाता है तो यहां से हम क्या बोल सकते हैं यहां से हम बोल सकते हैं कि अगर हम cos x minus sign x को t put करें तो यहां से इसका differentiation क्या हो जाएगा minus का sin x minus का cos x is equals to dt by dx और अगर आप ध्यान से देखो तो ये minus minus बाहर आके minus बाहर बन जाएगा मतलब ये क्या है आपका ये है minus का dt ये क्या है minus का dt ठीक है तो ये कुछ इस तरीके से बन जाएगा आपका सरफ ये part solve करके दिखाते हैं ये वाला सरफ ये वाला तो ये हो जाएगा integration minus बाहर लिया dt divided by t क्या हो जाएगा ये जो part है ये कुछ ऐसा हो जाएगा आपका इस तरीके से ये क्या है numerator में present है into में dx तो क्या हो गया dt minus का उदर चला जाएगा तो ये क्या हो जाएगा minus का dt by t तो ये क्या जाएगा minus का log t और actual में क्या बन जाएगा log of minus का log of bracket cos x minus sin x क्या बन जाएगा cos x minus का sin x और plus में सी अभी ये पूरा हुआ भी नहीं है question क्यों नहीं हुआ क्योंकि हमने सरफ ये part solve किया अब बात करते हैं इसके dx का integration करेंगे तो क्या हो जाएगा भई x तो ये कुछ ऐसा इसका integration किया x यहाँ पे आजाएगा x अब याद रखना पूरे whole में 1 by 2 भी थो था पूरे whole में 1 by 2 भी था ठीक है तो ये इसमें क्या जाएगा divided by 2 और 1 by 2 प्लस में c जो की constant term है ये है आपका answer किसका integration of 1 by 1 minus tan x का ठीक है समझ आया सबको अच्छे से बढ़िया तरीके से clear of under very good चालो आगे बढ़े ये substitution part है आपका ये substitution part है चलो यहां से देते हैं आपको एक homework एक देते हैं homework अब यहां से आपको clearly पता लग गया होगा बहिए tan को अगर t put करेंगे तो secant square x क्या हो जाता है डीटी हो जाता है बट यहां पे एक छोटा सा जोल है इसका differentiation क्या होगा differentiation होगा secant square root x होगा अच्छा root x का भी differentiation होगा जो कि क्या होगा 1 by 2 root x होगा जिससे फाइदा क्या मिलेगा जिससे फाइदा यह मिलेगा कि इस पूरे को तो t put किया जाएगा ये भी खतम हो जाएगा ये भी खतम हो जाएगा तो ये वाला question है आपका homework के तोर पे ये वाला question है आपका homework के तोर पे एक question और homework एक है आपका basic question से एक है आपका substitution से दो question दिये हैं homework के तोर पे अब तक basics के questions निप्टा दिये कुछ आपके substitution के question निप्टा दिये method of substitution निप्टा दिये finish कर दिया अब आगे बढ़ते हैं आगे एक और ओके अभी तो questions है क्या yes questions है ठीक है एक और है question आपका ये रहा yes बिलकुल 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 अच्छा question है ये भी no doubt ये भी बड़ा प्यारा question है ठीक है substitution का एक और बढ़िया question है ये भी method तरीका बता देते हैं अब इसमें भी अगर हम t put करें तो t नहीं put कर सकते, ये लिया इसलिए ही है, ये लिया ही question इसलिए था, कि इसमें भी हम क्या कर सकते है। थोड़ा सा हमें क्या करना पड़ेगा, थोड़ा सा editing करने बड़ेगी इस question, क्योंकि अगर इसका differentiation करा जाए, तो ये भी नहीं आने वाला इसका differentiation किया है तो भी ये नहीं आएगा तो इसमें simple सा एक छोटा सा चीज क्या किया जाएगा कि आपको numerator को numerator को E की पावर X से डिवाइड किया जाएगा and denominator को भी E की पावर X से डिवाइड किया जाएगा ऐसा होगा तब जाके ये question होगा तब जाकर कि यह क्या बन जाएगा तब जाकर बन जाएगा integration of the time of x plus में की पावर minus X divided by एकी पावर X एक्स में अच्छा दोनों plus हैं नहीं ये वाला minus है यह माइनस यह ओ जाएगा B चला है माइनस यह ओ जाएगा ऐसा इकी पावर X माइनस का इकी पावर माइनस X divided by इकी पावर X प्लस में इकी पावर माइनस का X DX अब आप डिनॉमिनेटर को टी पूट कर दोगे तो नुमेरेटर आपने आप डी टी आ जाएगा क्रॉस चेक कर लो ठीक है क्या किया देखो यहां जब हमने इसको analyze किया इस question को तो हमने पाया कि यार यहाँ denominator को नटी पूट करके numerator नहीं आ रहा क्योंकि क्या बनेगा numerator में वन की जगह है अच्छा इसको break भी कर देंगे तब भी कोई formula नहीं बन रहा ब्रेक कर देंगे तब भी कोई formula और जो numerator में प्रेजेशन और जो नुमेरेटर में प्रेजेशन करेंगे क्या होगा माइनस का इकी पावर माइनस चीक है तो यह भी आपका homework है सिंपल सा अंसर आजाएगा इसका लॉक की फॉर्म में जो की होगा क्या यह हो जाएगा आपका लॉग औफ इसको हमने सब्सक्राइब ह कर दिया है और लो हमने आप लोगों के लिए रख दिया है इसलिए हमने और लोगों के लिए जोड़ दिया यह वाला कुश्य ठीक है चा , कर लोगे नाओ पका आगे बड़े People eyes kração है integration using trigonometric identities दो तीन कोशन इसके भी करवाएंगे देखो है क्या देखो ऐसा होता है कि कुछ questions ऐसे पूच लिये जाते हैं जिसमें trigonometric identities लग रही है कौन सी वाली एक आदे questions लेके आएंगे कौन सी वाली identities लगती हैं basically जो identities आपकी लगती हैं वो 11th class में आप लोगों ने already पढ़ी हुई होती हैं जैसे कि समझाते हैं जैसे कि आप लोगों ने पढ़ी है 2 cos x cos y की 2 cos x cos y integration ने यह तो सिरफ identity है ठीक है trigonometric identities 2 cos x cos y यह क्या होता था यह होता था आपका cos x plus y minus का cos x minus का y ठीक है ऐसे ही एक और question पूछा जा सकता है 2 sin x sin y की form में 2 sin x sin y की form में वो क्या होता था वो होता था cos x minus y minus में अच्छा यह होगा plus cos का है तो बीच में क्या होगा plus का होता है ठीक है यह होगा minus का cos x plus y ठीक है ऐसा ही एक और पूछा जा सकता है भाई 2 cos की 2 sin की cos sin sin cos और sin 3 x की identity ठीक है भाई q वाली identity solve करना पूछ सकता है वो होता था 3 sin x minus का 4 sin cube x यहां से sin cube x का integration पूछ सकता है आपको क्या होगा ठीक है और भी identities है जो की पूछा जा सकता है अब जैसे इनी question में इनी identity से एक question करवाते हैं ताकि आपको detail में समझ आए जी कि हम समझाना क्या चाह रहे हैं जैसे कि एक बड़ा famous question काफी बार पूछा जाता है आप लोगों से कि वह integration करो बड़ा famous है बहुत जादा famous है ठीक है integration करो इसका जो की क्या है वह integration of sign of angle 3x into में sign of angle x into में sign of 2x इसका integration कीजिए और वो भी dx के respect में कीजिए integration इसका कीजिए और वो भी dx के respect में कीजिए कैसे करोगे है ना बड़ी समस्या है अब ऐसे question को solve करने के लिए क्योंकि तीन sign के function ऐसे question को solve करने के लिए फिर हमें requirement पढ़ जाती है इन identities की इसलिए हैं लिखा है कि integration using trigonometric identities ठीक है दो यह हैं दो इसके भाई बंदू और हैं दो इसके भाई बंदू और हैं जो कि क्या होते हैं जो कि आप लोगों का अगर याद हो to sign x cos y एक और होता है to cos x sin y ठीक है यह दो identities हैं ठीक है और भी होती हैं बहुत सारी identities है अभी विलाल इतनी याद आ रही है कि टाइम बीटता जा रहा है टॉपिक बहुत सारे हैं ठीक है integration of sign 3x sign x sign 2x integration with respect to dx अब करते कैसे हैं बहुत सी बात है तीन sign के use हो गए तो यहां एक ही identity काम आएगी सिरफ और सिरफ एक ही जो की क्या होगी जो की आपकी होती है ज़रा लिख देते हैं एक बार फिर से दुबारा जो की हम use कर रहे हैं two times sign x sign y two times sign x sign y और वो होती क्या है वो होती है कॉस ब्राकेट में x-1 ठीक है एंगल है कॉस आफ एंगल x-y माइनस का कॉस आफ एंगल x प्लस y ठीक है तो यहां से simply क्या किया जैसा कि हमें दिख रहा है कि भाई multiply divide 2 से करना पड़ेगा और हमने इन तीन को इन दो को लिया तीन को नहीं ले सकते बाई जब इन दो को लिया तो यह क्या convert हो जाएगा यह बन जाएगा आपका कुछ ऐसा वन बाई टू इंटीग्रेशन ब्राकेट में कॉस एक्स माइनस वाई मतलब 3x माइनस का एक्स जो कि कितना बन जाएगा यह बन जाएगा आपका कॉस ओफ x यह हो जाएगा 2x माइनस का कॉस ओफ 4x ठीक है और इंटू में साइन 2x इंटीग्रेशन विद रिस्पेक्ट तो फिर से क्या हो गया? dx के रिस्पेक्ट में हो गया अब यह फिर से क्या है? multiply है अच्छा यह multiply है तो यह इससे भी multiply होगा यह इससे भी multiply होगा दोनों से multiply होने वाला है अब जब ये दोनों से multiply होगा तो ये क्या बन जाएगा जरा देखें क्या बन जाएगा ये बन जाएगा 1 by 2 देखो द्यान से ये बन जाएगा 1 by 2 integration bracket cos 2x into sin 2x या simple sin 2x into में cos 2x ठीक है minus का cos 4x cos 4x into में sin 2x का गया ये बन जाएगा इस तरीके से अब यहाँ फिर से identity use हो रही है फिर से क्या use हो रही है identity use हो रही है सुनो आप द्यान से 2 sin x sin y 2 sin x 2 sin x cos y अच्छा बेसिकली ये भी एक identity होती है जो कि directly cos x cos sin 2x बन जाती है 2 sin x cos x directly एक identity होती है sin 2x बन जाती है बट एक्च्वल में ये ये वाली identity को follow करती है कौन सी वाली ये follow करती है 2 sin x cos y वाली identity को follow करती है जो कि क्या होती है जो कि होती है sin bracket x plus y minus का अच्छा cos है x minus y ठीक है ये इस वाली identity को follow करती है जो कि cancel out हो जाता है आपका cancel out हो जाता है sin x x सेम होगा तो sin 0 0 हो जाता है तो यह क्या होती है यह होती है यह अब याद करने का आपने 11th क्लास में याद तो कर रखी होंगी बट अगर याद नहीं है सिंपल सा तरीका मैं बताता हूँ आपको यह दो कॉशन्स थे जो हमने करवाने थे बट ठीक है कोई बात नहीं ठीक है यह क्या है अगर दो कॉस के हैं तो दोनों दोनों कॉस के होंगे अगर दोनों साइन के हैं तब भी दोनों कॉस के होंगे बट अगर कॉस या साइन या साइन या कॉस है तब identity कौन सी लग जाएगी cos या sign है sign या cos है तो क्या लगेगी sign sign ही लगेगी तो यह जो question convert हो जाएगा 1 by 2 को multiply करने के बाद अब इसमें क्या करना पड़ेगा जब हमें convert करना पड़ेगा इसको convert करना पड़ेगा इन identity को solve गरने के लिए इनको convert करना पड़ेगा यह sign to x cos 2x but formula क्या है 2 sign x cos y या फिर 2 sign x cos x वो क्या होता है sign 2x 2 से multiply तो यहां से फिर से multiply by 2 divided by 2 जो की क्या बन जाएगा इसको अगर आप देखो तो 1 by 4 integration bracket 2 sin of angle 2x cos of angle 2x चीक है उसके बाद माइनस का 2 of cos 4x sign 2x into me dx इतना समझ आया सभी को clear तरीके से ठीक है आप क्या लगाएंगे पर ट्रिग्नोमेटरिक आडेंटिटी यह बन जाएगा 1 by 4 अभी integration solve भी नहीं किया अभी सिरफ identity solve गर रहे है यह तो हो जाएगा सीधा सीधा sign 4x सीधा सीधा क्या हो जाएगा sign 4x क्यों identity क्या होते है 2 sin x cos x क्या होता है sign 2x angle अगर 2x हो तो यह भी angle क्या हो जाएगा twice हो जाएगा तो यह क्या बन गया 4x ऐसे ही minus का यह बीच में क्या है minus का है यह क्या है बीच में minus का sign आया तो minus का ऐसी रखके यहाँ पर फर्दर इसको solve करेंगे 2 cos sin 2 cos x sin y 2 cos x sin y कहा है 2 cos x sin y यह रहा sin x plus y minus का sin x minus y तो यह बन जाएगा sin x plus y मतलब 6x minus का sin x minus y मतलब का 2x ठीक है और यह बन जाएगा इस तरीके से इसको further आप solve कर दो फिर उसके बाद काम simple बन गया 1 by 4 integration of sin of angle 4x plus का sin 2x and minus of sin 6x integration किसके respect में? dx के respect में अब इसको solve करना next to possible काम है इसको आप normally अब आप solve कर सकते हो ठीक है यह क्या हो जाएगा? बई integration of sin ax का formula लगेगा अब तो जो कि क्या हो जाता है? minus का cos ax divided by a plus c हो जाता है याद है? sin ax का integration का formula लग जाएगा जो कि यह बन जाता है आप normally आप formula यूज़ कर सकते हो इसमें important चीज क्या है? द्यान से सुनना आप काम की चीज़े क्या क्या है यहाँ पे देखो कोशन था कि आपको integrate करना था sin x, sin 2 x, sin 3 x जो आपके दिमाग में questions raise हुए होंगे न, पहला question की sin 3 x और x को एक साथ क्यों रखा? दूसरा question, यही identity क्यों लगाई? क्यों नी और दूसरी लगा सकते थे? पहले question का जवाब देते हैं, पहला question की sin 3 x और x को क्यों रखा? देखो कभी भी अगर ऐसा question आते हैं कि sin की 3 terms या 4 terms या cos की 3 या 4 terms तो हमेशा पहला चीज होता है कि सबसे least और सबसे highest जो angle है उनको साथ रखो होता क्या है? reason ये होता है, क्योंकि जो least और highest को जब हम लेते हैं तो ये जो बीच में होता है, middle वाला होता है वो common out आने के chances होते हैं, common out होने के chances होते हैं या फिर easy होने के chances होते हैं जो की हुआ भी हमारे साथ, हमने क्या किया जब 3x और x को साथ रखा, identity लगाई तो हमारे पास क्या बन गया, cos 2x बन गया, cos 4x बन गया आसानी से, यह तो फिर easy काम है, यहां से आप लोग खुद solve गर सकते हो, यह फिर easy काम बन जाता है, यहां से question mark है, यह आपका काम है, ठीक है, simple integration of sin ax क्या हो जाता है, sin ax क्या हो जाएगा, sin of 4x क्या हो जाएगा, यह हो जाएगा, minus का cos 4x divided by 4, यह हो जाएगा, cos 2x by 2, यह बन जाएगा, plus का, minus minus, plus का, चीक है, अब बात करते हैं, next topic की, हाँ, जी, okay, okay, yes, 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 एक और question है, यह भी है, चलो, यह trigonometric identities का last question है, फिर उसके बाद हम किस पे जाएंगे, some specific angles पे जाएंगे, some specific angles पे जाने की कोशिश करेंगे, क्योंकि time थोड़ा सा, हम, ठीक है, चलो, देखो, अब यहाँ पे क्या use करना है, देखो, question है, आपका, integration of, one minus का, cos x, ठीक है, divided by, one plus का, cos x, बच्चो, यह वाला question, जो है, वो, आपने, differentiation में भी करा है, अच्छा, यह लाने का, इस question को, रखने का ही, मतलब, यही है, कि यह particular question, सिरफ अकेला इसी type का, आपने second chapter, जो कि आपका inverse trigonometry है, वहाँ भी पढ़ा है, differentiation, वहाँ भी पढ़ा है, अब low integration, वहाँ भी आ गया, अकेला question, integration में क्या पढ़ रहे हो, भई, इसका integration करो, differentiation में क्या कर रहा था, भई, इसका integration, पढ़ो, वैसे, वहाँ क्या था, वहाँ यह question कुछ इस form में था, ऐसे नहीं था, यह थोड़ा सा modified form में था, modified form में कैसे मतलब, वो था कुछ ऐसा, differentiation of tan inverse of 1 minus cos x, divided by 1 plus cos x, ऐसा कुछ था, यादाया कुछ, ठीक है, और inverse trigonometry में क्या था, inverse trigonometry में था, भई, इसको simplest form में convert करो, यादाया, भई, इसका differentiation, या फिर इसको simplest form में convert करो, कहां से belong कर रहा है, second chapter से भी, inverse trigonometry, trigonometry, oh sorry, differentiation से भी, और, इस chapter से तो है ही, इस chapter में तो, शाक्षात प्रकट हो गया, ये question, कि भई, इसका integration करना है, तो ये इतना important है, क्यों, इसमें ऐसा क्या है, कि ये इतनी बार पूछा जाता है, इसमें क्या चेक करना चाते हैं, differentiation की भी form में आ जाता है, इसमें है क्या, दोखो, इसमें पता है, एक बहुत जादा important identity को यूज किया गया है, ठीक है, ये तो चलो, बताने के लिए था कि यहां, यहां यूज होता है, कौन सी identity को, एक आपकी identity होती थी, 11th क्लास में, कॉस 2X, जो की एक तरीके से बोल सकते यूनिवर्सल identity थी, अब यूनिवर्सल का मतलब क्या होता है, यूनिवर्सल का मतलब यहां पे हमारा है कि, ऐसी identity जो आपकी sign में भी खुलती है, cos में भी खुलती है, 10 में भी खुलती है, ठीक है, तो यह जो identity होती थी, यह कुछ ऐसी होती थी, आपकी, की 2 cos square x minus का 1, is equals to 1 minus 2 sin square x चीक है और यह ऐसे भी होती थी 1-10 square x divided by 1 plus 10 square x यह ऐसी भी होती थी यह ऐसे भी होती थी बट यहाँ पर अभी फिलाल 10 का कोई काम नहीं तो 10 की हमने हटा दी 10 का भी फिलाल कोई काम नहीं है इसका काम है बट आप लोग बोलोगे कि भाया यह तो कॉस है यह square लगा रखे आपने समझाएंगे समझाएंगे फिकर मत करो वो भी समझाएंगे अब यह होता कैसा था याद रखना यह है काम की छीज़ ठीक है अब यही तीनो चैपटर से लिंग्ड है तीनों चैपटर से लिंगड है यह इसी लिए जान बूज के करवाया जारह रहा है कोशन हम सकिप करने के मूड में थे बट जैसे ही हमने इस question को देखा तो तो फिर रहाई नहीं गया अब यहाँ पर यह ऐसा होता है कि जो cos2x plus में one होता है उसको हम लिख सकते हैं किस थरीके से cos square X cos2x plus one को कैसे लिख सकते हैं cos square X से similarly 1 minus cos2x को कैसे लिख हैं 1 minus cos2x को लिखा जाता है sine square X से कैसे लिखा जाता है sin square x से लिखा जाता है ठीक है लेकिन इसका फाइदा क्या है फाइदा अब बता लगेगा आपको देखो आप देखना ध्यान से जो चीज़ हम बता रहे है important जैसा कि अभी हम हमने बताए कि sin square x को या 2 sin square x को कैसे लिखा जाता है 1 minus cos 2x की फॉर्म में लिखा जाता है तो सिरफ और सिरफ sin x को sin square x by 2 को इसको कैसे लिखा जाएगा इसको लिखा जाएगा 1 minus cos x से अब याद आया अब याद आया क्यों है important मतलब 1 minus cos x को directly हम लिख सकते है 2 sin square x by 2 similarly similarly यहाँ पे जैसा कि हमने बोला कि 2 cos square x किस तरीके से लिखा जाता है 1 plus cos 2x लिखा जा सकता है तो यहाँ से हम यह भी बोल सकते हैं कि 2 cos square x by 2 can be written as 1 plus cos x कैसे लिखा जाता है ऐसे लिखा जा सकता है अब आपको मेरे ख्याल से समझ आ गया होगा कि in identity का use क्या है इन identity को use क्यों करवा रही है डारेक्ट है डारेक्ट बिल्कुल डारेक्ट इंटिग्रेशन किसका करना था इंटिग्रेशन करना था 1 minus का cos x divided by 1 plus का cos x किसके respect में dx के respect में directly by using identity जो कि आपके आप सामने दिख रही है जो कि क्या हो जाएगी यह हो जाएगी 2 sin square x by 2 divided by 2 cos square x by 2 integration with respect to dx integration कर देंगे 2 से 2 cancel out हो गया तो यह क्या बच जाएगा यह बच जाएगा integration of 10 square x by 2 dx और अभी अभी हमेरे ख्याल से हमने 10 square का direct formula नहीं होता है और डारेक्ट फॉर्मला टैन का नहीं होता है but yes हमने यह पड़ा है we can write 10 square theta as secant square theta minus का 1 similarly यहाँ पे हमने use किया और answer आगया हमारा यह क्या हो जाएगा यह हो जाएगा integration of secant square x by 2 minus का 1 integration with respect to dx और इसका direct answer क्या आगया सीधे value ना पूट कर दें यह हो जाएगा tan x by 2 minus का x plus का c बच्चों एक चीज याद रखना क्या differentiation of angle भी होगा sin ax वाला formula भूले तो नहीं integration of sin ax यहाँ पे 1 by 2 भी आएगा यहाँ पे 1 by 2 भी आएगा पन बाइटू यहाँ आएगा तो उपर multiply हो जाएगा तो इस cancer क्या हो जाएगा यह हो जाएगा कुछ ऐसा तू टाइमस of tan of angle x by 2 का गया माइनस का x plus c-x plus 80 ठीक है इसकी standard form इसको हम किस तरीके से लिख सकते हैं इस पूरे को हम लिख सकते हैं इस form में फिर इसको आप integrate कर दो इसको लिख सकते हैं इस form में directly ठीक है अब अगर inverse trigonometry में पूछा जाए या फिर differentiation में पूछा जाए आपको सिरफ कैसे लिख देना tan square x by 2 कतम कहानी ठीक है आई clear बात हुई समझ आई कि क्यों पूछा जाता है बार-बार क्योंकि यहां पे universal identity पूछ रहा है cost to x की universal आपको यह पता है तो फिर आप इस question को solve कर सकते हो अगर नहीं पता है फिर तो अटक जाओगे अगर नहीं पता है फिर तो फिर फिर उस case में कुछ नहीं हो सकता है फिर तो तो गई बहेस पानी में, फिर गई बहेस पानी में, छीक है? चलिए, अब बात करते हैं, अब जब हम स्टार्टिंग में बता रहे थे आपको, कि आपके स्लेबस में क्या है? याद है कुछ हम बता रहे थे, कि वण ऐब ए वन प्लस एक्स स्कुयर का इंटीगरेशन क्या है? यह होता है tan inverse x, starting में basic में given था और sine inverse x भी given था, बता रहे थे कि यह है आपके slabus में, यह है आपके slabus में, अब देख लो slabus आपका, some specific function, integration of some specific function, जहां पे यह total 6 होते हैं, तीन और इनके भाई बंदू होते हैं, जो numerator में होते हैं, total 6 होते हैं, सारे के सारे important होते हैं, अब जिन में से यह जो side में यहां दिख रहे हैं यह ज़्यादा important होते हैं, यह क्या होते हैं, थोड़ा ज़्यादा important होते हैं, इनके chances होते हैं कि maximum बार यह पूछे जाते हैं, maximum time य यही वाली अगर कोई भी function dx by x square minus x square minus a square की form में होगा तो यह वाली formula यह वाला formula लगेगा अगर इस form में होगा तो यह वाला formula लगेगा फटाफट देख लो क्या है बई फटाफट देख लो की है क्या दो questions करवाएंगे इनके basis पर समाप्त करेंगे आज का लक्चर इसी बेसिस पर ठीक है integration of dx by x square minus a square integration of dx by a square minus x square integration of dx by x square plus a square and इनके roots denominator वाले 6 तो यह होते हैं और 6 इनके बाहिवंदू होते हैं जो कि फिर numerator में होते हैं ठीक है इन में से भी सबसे ज़्यादा यूज करा घिसा जाना वाला question घिसे जाने वाला identity यह होता है तीसरा वाला यह पता है कहां यूज होता है यह application of integration में यूज होता है area of circle find करने के लिए अना area of integration में यह वाला formula बहुत ज्यादा यूज होता है बहुत बार बहुत बार area of circle find करने के लिए area of parallelogram नी area of ellipse find करने के लिए ठीक है यह वाला बहुत जादा यूज होता है तो लगा लो ये वाला जादा important है देखो हम ये नहीं बोल रहे हैं कि कोई ये कम important है सारे important है बट उन important में से ये important है इन तीन में से ये जादा important है इन 6 में से ये जादा 2 important है ठीक है बाकी याद तो सभी करना है ठीक है अब जरूरी नहीं है कि हमन एंको चांससे होते हैं । इत्य को य क्योंते न होता है तो यहां पर लगा लो आपको अगर इंटीग्रेशन प्लिकेशन फिर लगया hydate ये तो फिर आपको बता लग जाएगा यहां यही तो कट कंफॉर्म यह a कनफर्म अगर आप इलिप्स निकाल रहे हो या सरकल का इरिया निकाल रहे हो है कनफर्म ठीक है चलो एक कोशन करवाते हैं एक कोशन करवाते हैं इसके बेसिस पे देखते हैं कितने बच्चे अटेंटिव बैठे हैं एक यह रहा दो पार्ट्स है दोनों पार्ट्स में है दूसरा क्या है रूट में है दोनों कुशन करवाएंगे ध्यान से देखना तो जो पहला कुशन है वो क्या है वो है इंटीग्रेशन आफ दी-eक्स डिवाइड भाई एक्सक्वर जो माइनस का सिक्स्टीण व्यॲिटन ऐस फोर का स्कुर 笑 Teeth यही है अब अई-दिन टिनिंप्वर्टरंट्ट क्या है इडिन टिनिव्यूर्टर अकॉन सी वाली इसमें क्या लग रहा है स्कॵर Keeping x-square कौन सा लग रहा है a2-x2 कहां है a2-x2 यहीं बगल में यही लगाओ भई 1 by 2 a log bracket a plus x divided by a minus x यह हम side by side लिखते चलेंगे कुश्चन में ताकि आपको याद रहे यहाँ नीचे लिख देते हैं यहाँ नीचे लिख देते हैं आजाओ भई लिखी जाती है आपकी identity यह है integration यह है integration of dx divided by अच्छा x square sorry x square minus a square है x square minus a square और x square minus a square क्या होती है वो होती है आपकी 1 by 2 a log of log of x minus ka a divided by x plus ka a plus ka c यही है लगाओ एक क्या है डी क्या ओ सरी एक्या है एक्स क्या है formula लगा ओ खतम का नहीं यह था x square minus a square sorry x square minus a square यह वाली sorry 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 यह वाली है यह वाली है थोड़ा सा गलतिया ज्यादा हो रही है शाहिए आज x square minus a square यह वाली identity लगाई है 1 by 2 a log bracket x minus a divided by x plus से प्लसी ठीक है सीदी सीदी लगेगी सीदा सीदा formula लगेगा आंसर आ जाएगा ठीक है अब यहाँ पे अगर आप ध्यान दो तो एकी वेल्यू क्या है यह है आपका 4 के बराबर और यह identity अगर लगाई जाए तो यह क्या बन जाएगा यह बन जाएगा 1 by a a कितना है यह है 4 तो यह बन जाएगा 1 by 8 log bracket x minus का 4 divided by x plus का 4 plus का सी लो खताम यह identity है एकी value क्या है 4 4 की value put करनी है बाकी पूरा answer आ गया अच्छा इतना easy आता नहीं है अगर इतना easy आए वो एक marks में आएगा बस यह सिरफ अभी समझाने के लिए कि इस तरीके के questions होते हैं इस तरीके के questions होते हैं करने कैसे हैं ठीक है यह था first part और अब बात करते हैं इसक search करो तो यह है 2x minus का x square यह क्या है 2x minus का x square याद रखना कोई भी अगर identity है अगर x square minus का है तू कोशिश करो उसको positive के बनाने की अब यहां constant term है ही नहीं यहां क्या है constant term है ही नहीं तो मतलब constant term को add करना पड़ेगा तो मतलब plus 1 and minus 1 को हमने add किया पता कैसे लगा बनाएगा वह तो की है 2 उसको multiply किया 1 by 2 से कितना आ गया 1 अब इसका square कर दिया squaring both side यह होगा 1 अब इसको करना है add and subtract इसको करना है add and subtract steps पी लिख देते हैं पहला coefficient of x coefficient of x फिर क्या करना है दूसरा step divide by 2 2 से divide करने के बाद 2 से divide करने के बाद जो बना square कर दो उसको square it फिर अगला अगला add and subtract add and subtract ठीक है x coefficient उठाया जो की 2 था 2 को divide किया 1 by 2 से फिर क्या हो गया multiply किया 1 by 2 से जो की 1 बन गया 1 को add and subtract किया अब यहां लेना क्या होता है minus कावन-गार x square minus का है तो minus कावन लेंगे अगर x square पॉज़िटिवल आ तो पॉज़िटिग भी समझना अब यहां पे यह तीन टाम्स नेगेटिव दो टाम्स नेगेटिव एक टम पॉजटिव किया तो यहां से अगर नेगेटिव बाहर निकाल दिया अंदर क्या बच जाएगा एक स्कूर माइनस का 2 x प्लस का 1 यह क्या है रूट अगर इसको फरदर आप सॉल्व करो तो यह क्या बन जाएगा स्कूर माइनस का 1 माइनस का x माइनस 1 का होल स्कूर अमतलब आपको जो यह फॉर्म है इसको कनवर्ट करना पड़ेगा अगर x square minus का है तो मान के चलो ये form बनेगी आपकी ये वाली 1 by square root of a square minus x square ठीक है अब अगर x की term आ गई है सिरफ x x square नहीं सिरफ x की term आ गई है तो यहाँ पे x minus 1 का whole square होना लाजमी है मतलब x minus something का होना compulsory फिर तो ये होई जाएगा आप परें आप ठीक है एक बार फिर से फिर से सुनो देखो किया क्या कोशन था आपका integration of dx divided by square root of 2x minus x square ठीक है हमारे पास जो identity है हमारे पास जो formula है उसमें x कहीं भी नहीं आता formula जो है वो देख लो यह है भई यहाँ x square है यहाँ x square है हर जगा उसके बाद बेशक x बने वो अलग बात है बट यहाँ क्या बन रहा है भई x square बन रहा है अब कोशन में सिरफ और सिरफ x है x square और x दोनो है तो हमने देखा भई यहाँ से x square भी है 2x भी है तो वैसे तो आप लोगों को click कर गया होगा कि plus 1 minus 1 करेंगे तो x square x minus 1 का whole square यह वाली identity बन जाएगी बट x square अगर negative का है तो minus का 1 इसके साथ जाएगा तो यह actual में यह बनेगा तो यह जो question बन जाएगा यह question इस form में convert हो जाएगा यह portion में convert हो जाएगा integration dx divided by square root of यह हो जाएगा आपका 1 minus bracket x minus 1 का whole square अब इसमें कौन सी identity लगेगी a square minus x square square root of a square minus x square जो कि क्या होता है यह होता है आपका integration dx divided by square root of a square minus x square याद है क्या था sign की form में था जैसा कि हमने बताया था यह था dx by square root of a square minus x square is equal to sign inverse x by a simple x by a अब यहां sign तो क्या बन जाएगा sign inverse x by a यह formula बन जाएगा इस तरीके से sign inverse x by a plus में c तो यह जो convert हो जाएगा यह होगा कुछ ऐसा sign inverse और x की जगा यह पूरी की पूरी term आएगी x minus 1 divided by 1 plus में c यह होगा इस तरीके से क्या है आई चीजे समझ में important यह chances होते हैं अच्छा यह question जो आता है वो एक marks में आता है इस identity से अगर normal easy question आएगा तो simple सा question आएगा हलका full का question आएगा तो वो एक marks में ही consider किया जाएगा जो heavy questions है वो अभी नहीं बाद में करवाएंगे इनके ठीक है जब properties के बाद करवाएंगे ना some properties of definite integrals करवाएंगे उसके बाद 6-6 marks के 6 नहीं 3-4-4 marks के जो questions आते हैं वो करवाएंगे ठीक है और 5 marks के 4 marks का तो case study होता है आपका ठीक है सभी को समझ आया चलिए चलिए चलो अब wrap up करने का time आया है ठीक है बट उससे पहले कुछ एक आदे objective type questions करवाने बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाते हैं क्योंकि आज का मतलब board का pattern कुछ इस तरीके से बन चुका है कि 20 objective type questions आते ही आते हैं और हाँ integration से 2 questions तो बनते ही बनते हैं तो हर एक topic से objective questions objective type questions multiple choice questions बनी सकता है बड़े प्यार से बड़े असानी से बन सकता है तो एक बार objective type questions करते हैं उससे फाइदा ये होगा कि ये भी पता लग जाएगा कि हमने पढ़ा क्या क्या है आज और कि आप लोगों को ने ग्राप कितना किया है तो आज का पहला objective type question आपकी screen पर basic से start करेंगे जैसा कि हमने starting में बताया था basic से start करेंगे basic आपका question ये रहा question क्या है question है कि differentiation of fx function का differentiation है ये f of 2 given है 2 हमें find करना है fx की value fx की value find करनी है तो होगा कैसे confuse होने की जरूत नहीं है जैसा कि हमने बताया कि भाई differentiation ये है function का तो भाई d by dx of fx है ना वो ये आही चुका है हमारे पास जो की है 4x की power 3 minus में 3x की power कितना है 4 है ठीक है तो हमें सिरफ और सिरफ क्या find करना है fx find करना है तो simple सा अगर यहां हम integration लगा दें similar sorry यहां integration लगा दें तो भाई integration और differentiation आपस में क्या होते हैं एक दूसरे के inverse होते हैं तो differentiation और integration क्या हो गया cancel out तो मतलब यहां से हम बोल सकते हैं जो हमारा function होगा fx वो किसके बराबर होगा वो होगा integration of 4x की power 3 minus का 3x की power minus 4 लिख सकते हैं क्या इसको हम अजी बिल्कुल लिख सकते हैं ठीक है इसको लिख सकते हैं भई यह चीज़ समझ आई डिफ्रेंशेशन अगर एक्स के रस्ट में हो रहा तो बही algebra है तो x की power n वाला formula लगने वाला है अब तक तो मेरे ख्याल से सभी को याद भी हो गया होगा कि होता क्या है यह होता है यह होता है न solve कर दे चालो solve करेंगे तो यह तो बन जाएगा आपका 4 x की power 4 by 4 minus का 3 x की power minus का 4 plus 1 जो की minus का 3 होगा और divided by minus का 3 plus का c भी आएगा याद रखना और यह है आपका function fx यह क्या है आपका function fx अगर आप आपने ध्यान दिया हो question में तो यहाँ न c है ही नहीं constant term नहीं है बट constant term की जगा एक fixed value है वो किस वज़े से है वो है f of 2 की value हमें given है 0 के बराबर f of 2 पहले तो function निकाल लेते हैं कि exactly है क्या तो जो function है वो क्या है fx is equals to यहाँ से 4 और 4 cancel हो गया तो यह आजाएगा x की power 4 यहाँ से minus minus cancel 3 3 cancel x की power minus 3 बन गया जिसको अगर हम लिखें तो यह होगा 1 by x की power 3 और यह होगा plus में c इतना समझ आ गया simple क्या किया है simple minus minus plus हो गया 3 से 3 cancel हो गया x की power minus 3 minus का मतलब होता है reciprocal मतलब denominator में है तो minus अगर मेरे को हटाना है तो denominator में value put कर दो denominator में डाल दिया ठीक है अब हमें fx की value पता लगी बट हमें question में ही given है जो आपका fx है वो 0 के बराबर है मतलब f of x मतलब f of 2 given है 0 के बराबर मतलब अगर x की value 2 होगी तो जो function होगा वो 0 होगा function क्या होगा 0 होगी मतलब मैंने value put कर दी f of 2 put कर दी f of 2 put करी f of 2 जैसा की हमें 0 given ही है मतलब x की value 2 put करी तो 2 की power 4 plus में 1 by 2 की power 3 वो plus c के बराबर होगा मतलब यहां से हम बोल सकते हैं कि c will be equals to minus का 2 की power 4 4 4 जा 16 16 minus का 1 by 8 के बराबर होगा जो की होगा 129 128 minus का 129 by 8 यह c की value होगी c की value क्या होगी negative of 129 c की value क्या होगी negative of 129 तो मतलब function क्या बन गया मेरे पास c की value defined होगी तो यह होगया x की power 4 plus में 1 by x की power 3 minus का 129 divided by 8 clear है कौन सा option correct होगा फिर बताओ भई plus तो c है नहीं तो यह तो cancel है plus c है नहीं तो यह भी cancel या तो यह होगा या तो यह होगा but x की power 3 तो है ही नहीं x की power 4 है x की power क्या है 4 आया है x की power 4 ठीक है तो मतलब b नहीं है d नहीं है c नहीं है correct option आपका a है ठीक है basic यह था basic question मतलब जो basic हमने करवाया था identities normal basic formulas करवाये थे यह वहाँ से हमने पूछा है question यह वाला ठीक है चालो अब देखते हैं next question next question कौन सी कहां से निकाला है कौन से खजाने से निकाला है substitution से यह निकाला गया है substitution से तो देखते हैं कितने बच्चे हैं जो substitution method से इस question को कर पाते हैं ठीक है इसके बाद अच्छा है है ओके ठीक है अभी हमारे पास ठीक है एक कोशन और बच रहा है एक और कोशन कर वाएंगे ठीक है वो आइडेंटिटी बेसिस पर होगा यह सब्सक्राइशन मैथड है देखो भाई अगर सब्सक्राइशन मैथड यूज कर रहे हैं तो सिंपल मान के चलना मैक्समून टाइम डिनॉमिनेटर ही टी पूट किया जाएगा बट यह भी चेक कर लेना क्या डिनॉमिनेटर का डिफरेंशेशन निमेरेटर में प्रेजेंट है क्या तो यहां हमने पाया क कि अगर हम डिनॉमिनेटर को टी पूट करें मतलब टी एक्स की पावर टैन प्लस में टैन की पावर एक्स आप यह जो टैन की पावर एक्स है ना यह है कैसा कॉंसेप्ट यह है आपका ए एक्स याद है एक्स ए टूदा पावर एक्स 5.5 एक्ससाइज 5.5 यह आपकी थी जह यहां पर हम यूज करते थे differentiation में लग याद आया कुछ A कीَ पावर एक्स का differentiation किया होता था इसका differentiation होता था A की power X as it is in Togo में लागे याद है कुछ आया दिमाग में दिफ्रेंशेशन आप लोगोंने पड़ी थी तो एकी power x का differentiation क्या होता था एक की पावर एक सिंटू लॉग ए ठीक है तो बस यहां पे हमने यह देखना है डी टी बाइडी एक्स करके क्या हमारे पास इसका क्या है डिफ्रेंशेशन प्रेंट एक तो यह हो जाता है 10 इंटू एकस की पावर 9 लस्टन की इंट की पावर 10 हैं तो यह क्या हो जाएगा है मैं ट की पावर एकस इंटू में लॉग को टैन लॉग आफ क्न होगा आफ यह आपका टैन है यह volunteer में चला गया है ये 10 है वैसे आपका ये ऐसा है ये है 10 ऐसा इसके बेस में exponential है बात वही है यही है तो ये क्या बन जाएगा ये क्या बन जाएगा आपका अब तो खतम हो गया question ये हो गया t ये उपर वला हो गया dt ये क्या बन गया dt यहां से हमें सीधा सीधा पता लग गया कि जो हमारा DT है वो किसके बराबर ये हो जाएगा DX और ये तो है ही numerator ये तो है ही numerator तो यहां से आगे solve गरने की जरूरत नहीं आगे हमें solve गरने की क्यों नहीं जरूरत है क्योंकि हमें पता लग गया भाई लॉग में ये denominator वाली term आएगी अब लॉग है क्या कहीं इसमें तो लॉग है नहीं इसमें लॉग है नहीं इसमें लॉग है नहीं बचाएए अब लॉग वाली term क्यों आएगी क्योंकि ये इस form में बना है अब इसको further solve करने की जरूरत नहीं डी टी बाई टी होता है तो लॉग ही होता है और लॉग तो सिरफ एकी में है, अप्शन नंबर डी में उप्शन नंबर डी में खतम, लॉग तो सिरफ एक में ही है और वो कौन सा और और नंबर डी है खतम कहानी ठीक है, चलिए आगे बढ़े हैं, बिल्कुल अच्छे से देख लो चलो जिसको देखना है वो देख सकता है द्यान से द्यान से देख सकता है क्या किया धीरे से समझाया हमने इसको properly कि भई हुआ कैसे करेंगे कैसे ठीक है ओके ओके फाइं अच्छा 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 ये ये हम बूल गए सौरी यह हम बूल गए देख लो चलो ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट नेक्स्ट ठीक है क्या ये कोशन आप खुद कर सकते हो चलो ठीक है इस कोशन को करवाते हैं देखो ये जो कोशन है ये लग तो इसी आइडेंटिटी का रहा है अभी अभी पढ़ा है ये हमने कौनसी आइडेंटिटी का अभी इंटीरेशन का पढ़ा है हमने की डी एक्स बाए वो है जस्ट अभी अभी करा आए जस्ट अभी अभी है ना तो ये कोशन हम देना चाहेंगे आपको होंगो के तोर पे बिल्कुल डिक्टो है मतलब एक सीन्दे का भी फरक नहीं है बस हाँ 4 को आपको बाहर निकालना पड़ेगा बस आपको क्या करना पड़ेगा 4 को बाहर आउट लिकालना पड़ेगा बाहर लिकालना पड़ेगा मतलब इसको ऐसा करना पड़ेगा कि इंटिग्रेशन डी एक्स डिवाइड़ बाइ यह हो जाएगा आपका रूट का 9 by 4 x माइनस का x2 रूट का 4 बाहर निकलेगा 1 by root का 4 तो यह 1 by 2 होगा ऐसे इसको solve करना पड़ेगा चल इसको फिलहाल देखो जो हमारे पास identity थी चलो मिटा के proper तरीके से करते हैं जो हमारे पास formula था वो अभी अभी हमने पड़ा है कि अगर x square negative में हो ना अगर x square negative में हो तो यहाँ पे यह वाला simple सा बन जाता है यह वाला बन जाएगा square root of a square minus x square बन जाएगा बस हमें इस form में इ करके रखना है लोग convert करके रखना है ठीक है तो कैसे करें है ना तो इसमें एक तो simple तरीका पता है क्या है simple तरीका बहार निकालो यह कुछ ऐसा हो जाएगा यह बन जाएगा one by two just अभी बताया था यह हो जाएगा integration of यह होगा dx divided by square root of 9 by 4 x minus का x square अच्छा निकाला क्यूं यह x square का coefficient 4 था निकाला क्यों क्यूंकि जो formula है वो ध्यान से देखो x square का coefficient 1 होता है 1 के लावा ना 4 ना 3 ना 2 ना 6 ना 7 ना कुछ ना कुछ ना कुछ कुछ भी नहीं क्या होता है कुछ भी नहीं सिर्फ यह होगा ठीक है अच्छा यह चलो समझ आ गया यह greater अच्छी बात है यह आ 1 by 2 होगा बाहर की तरफ 1 by 2 होगा बाहर की तरफ और अगर आपने formula इसका पड़ा है जो कि अभी अभी हमने बताया है वो होता है sin inverse x by a plus में c तो यहां से एक चीज तो हमें पता लगी कि भाई जो हमने 1 by 2 बाहर निकाला है वो 1 by 2 बाहर ही रहेगा मतलब यहां से एक चीज फिर से confirm होगी कि a और c answer नहीं हो सकता क्या answer नहीं हो सकता a answer नहीं हो सकता c answer नहीं हो सकता क्यों 1 by 9 कैसे आ जाएगा 1 by 3 कैसे आ जाएगा 1 by 2 ही होगा या तो 1 by 2 होगा या तो क्या होगा 1 by 2 होगा या 1 by 2 होगा ठीक है इतना clear है funda ठीक है अब दूसरी बात करते हैं इसको solve क करेंगे तो जैसा कि हमने step by step आप लोगों को बताया है चलो भई next page यह हो जाएगा integration dx divided by square root of 9 by 4 9 by 4 x minus का x square पहला step हमने क्या बताया था पहला step बताया था कि take xx का जो coefficient है वो लिना है वो क्या है वो है 9 by 4 उसमें क्या करना है 1 by 2 को multiply करना है कितना आ गया 9 by 8 9 by 8 को क्या करना है square करना है जो कि कितना आ गया 9 by 8 का square करेंगे तो यह आ जाएगा 81 by 81 by 64 इसको add and subtract करना है यहाँ पर इसको add and subtract करना है यहाँ पर मतलब माइनस का 81 बाई 64 प्लस का 81 बाई 64 तो यह क्या बन जाएगा यह अगर आप ध्यान से देखो तो यह बन जाएगा integration of dx divided by प्लस का 81 बाई 64 इदर की तरफ जो की क्या बन जाएगा square root of 81 by 64 मतलब 9 by 8 का whole square ठीक है बाकी जो terms आपकी बच रही है ज़रा ध्यान से देखना ये ये और ये माइनस अगर मैं बाहर निकालू अंदर की तरफ क्या बच जाएगा ये बच जाएगा माइनस का bracket x square माइनस का 9 by 4 x और प्लस का 81 by 64 जो की अगर आप ध्यान से देखो identity बन जाएगा x माइनस 9 by 8 का whole square क्या बन जाएगा x माइनस 9 by 8 का whole square मतलब यहाँ आएगा x माइनस 9 by 8 का whole square अब इसको फर्दर आप solve भी नहीं करोगे ना तब भी आपका अंसर आ गया इसको बाकी solve करने की जरूत नहीं है क्यों क्योंकि फॉर्मूला क्या होता है sine inverse x by a sine inverse x by a तो यह हो जाएगा simple sine inverse x क्या है यह है x माइनस 9 by 8 a क्या है 9 by 8 है इसको आप further solve करोगे तो यह कुछ है ऐसा बन जाएगा sine inverse bracket में 8 x माइनस का 9 divided by 9 कैसे LCM लिया यहां से आपने LCM लिया यह वन था 8 हो गया 8 x माइनस 9 हो गया divided by 8 similarly 9 by 8 8 और 8 से cancel तो यह क्या हो गया 8 x माइनस 9 by 9 by अभे 9 ठीक है अच्छा यहां पे common out क्या निकाला था अगर आपको याद हो common out था 1 by 2 तो 1 by 2 भी चलता आ रहा है वो हम miss कर रहे है जान बुझ के क्योंकि एक बार normal form आपको समझा जाए फिर 1 by 2 लगाना much more easier task तो यह क्या हो जाएगा यहां पे 1 by 2 था यहां पे भी था यहां पे भी रहेगा यहां पे भी रहेगा तो answer कौन सा correct होगा यह होगा 1 by 2 divided by 1 by 2 यह 1 by 2 8x-9 वाला 8x-9 कहा है यह है तो option कौन सा correct option number B correct option number कौन सा correct पी correct simple थोड़ा सा था no doubt अच्छा था अच्छा था अच्छा था अच्छा था बढ़िया था चीक है चलिए बहुत अच्छे बहुत अच्छे अब एक question देते हैं आपको self try करने के लिए इतने करवा दिये एक तो self try आप लोगों का भी बनता है है ना यह question आपके लिए है homework यह आप try करोगे खुद से करने की यह आप खुद से try करोगे करने की question क्या है dx by divided by sin square x into cos square x इसका आपको integration करके दिखाना है देखते हैं कितने बच्छे इसको कर पाते हैं ठीक है sorted है सभी को बढ़िया तरीके से चालो चालो तो यहाँ पर हम करते हैं आज की class का wrap-up ठीक है finish करते हैं क्या क्या finish करवाया हमने हमने integration के बारे में बताया अज चीक है उसके बाद क्या बताया वौिए inverse function होता है integration anti derivative बोला जाता है notations के बारे में समझाया है basic formulas करवाए हैं फिर उसके कुछ questions करवाए है फिर क्या रवाया है सबसे important ठीक है इन में से सबसे important वो है ठीक है अब बच क्या क्या रहा है जो की to be continued रहेगा हमारा ठीक है film खतम होती नहीं है ना serial खतम होता नहीं है ना serial में क्या लिखा जाता है to be continued लिखा जाता है तो बस यह हमारा सीरियली चल रहा है जिसमें अभी आपका क्या-क्या बच रहा है अभी आपका बच रहा है पार्शल फ्राक्षिन एंड बाइपार्ट मैथड ओफ इंटिग्रेशन में मोस्ट प्रबाबली एक लेक्षर में फिनिश हो जाएंगे और फिर ये एक लेक्षर आपका डेफिनिट इंटिग्रेशन का ठीक है तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में मैथड़ टाइपस ऑफ मैथड़ ओफ इंटिग्रेशन में जहां पे पार्शल फ्राक्षिन एंड ब का है थिक है ये कोशन एक अदर कोशन इसमें से रहेगा फिर भी रहेगा ठीक है क्लियर से वठीठी मिलते हैं तब तक के लिए बाइबाइब टाटा अन्युच्वाँ थी?